हेलो दोस्तों, मैं हूं वैभव और आप देख रहे हैं Beats For Biology. अंतिम युद्ध नीट 2021 चैप्टर का नाम Strucral Organisation in Animals है। यहां से टोटल दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। दो क्वेश्चन कहने का मतलब आठ नंबर का वेटेज है और तुम्हें पता है एक नंबर में हजारों रैंक पीछे चले जाते हैं। टोटल आज इस चैप्टर में दो टॉपिक डील होंगे मेनली, एक एनिमल टिश्यू होगा और एक कॉकरोच होगा। एनिमल टिश्यू पूरी तरीके से पढ़ना है हमें, कॉकरोच भी पूरी तरीके से पढ़ना है, लेकिन फ्रॉग और अर्थवर्म हमारे सिलेबस में नहीं है। बात आती है यहां से भी क्वेश्चंस नीट एग्जाम में आते हैं तो फिर क्या करेंगे। एनिमल किंगडम में जो हमने एनालिडा पढ़ा है वहां से अर्थवर्म डील हो जाती है। एनिमल किंगडम में जो हमने एम्फीबियंस पढ़े हैं वहां से फ्रॉग के क्वेश्चंस डील हो जाते हैं। तो यहां पे अलग से करने की कोई जरूरत है नहीं, क्योंकि हमारे सिलेबस में दो ही चीजें मेंशन है, एनिमल टिश्यू और प्लस हमारा, अ, कॉकरोच, है ना। तो बहुत बड़ा सेशन नहीं होगा आज का, छोटा ही सेशन है जिसमें हम लोग दो टॉपिक कंप्लीट करेंगे इस अंतिम युद्ध नीट 2021 में। टाइम बहुत कम है हमारे पास, करीब 15 दिन बच गए हैं नीट के लिए, और हमारे जो बचे हुए चैप्टर आज तो ये कंप्लीट हो जाएगा। तो क्लास इलेवेंथ का, क्लास इलेवेंथ में हमने टोटल जो चैप्टर्स अभी तक कंप्लीट किए हैं वो 10 चैप्टर 1 टू 10 कंप्लीट है, है ना। 1 टू 10 जो है वो कंप्लीट है पूरी तरीके से। ट्वेल्थ क्लास की अगर बात करें, ट्वेल्थ में टोटल 16 चैप्टर हैं, जिसमें हमने स्टार्टिंग के 4 चैप्टर रिप्रोडक्शन के, इकोलॉजी के और प्लस ह्यूमन वेलफेयर के, तो 11 चैप्टर हमने इसमें कंप्लीट कर लिए हैं, 4 3 7 4 11, टोटल मिलाकर 21 चैप्टर तो कंप्लीट हो चुके हैं। अब जो आगे के बचे हुए चैप्टर्स हैं तो कल से टोटल 2 चैप्टर्स होंगे, कल से टोटल 2 चैप्टर होंगे। एक चैप्टर सुबह में होगी, सुबह शायद 7 बजे से, मैं टेलीग्राम पे टाइम बता दूंगा, सुबह 7 बजे से, और एक और चैप्टर 12:30 बजे से होगा। तो 2 चैप्टर अगर होते रहे तो ऐसे ही कर कर 8 लगभग दिन में, 8 से 9 दिन में कंप्लीट हो जाएगा। मेरा टारगेट है फिफ्थ सितंबर को सिलेबस पूरी तरीके से अंतिम युद्ध का कंप्लीट करना है हमें। बात समझ में आ गई? चलो भाई, अब हमें फोकस करना है Strucral Organisation in Animals पे। इसमें जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं एनिमल टिश्यू और कॉकरोच, दोनों से एक एक क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। कॉकरोच से भी एक क्वेश्चन आता है, एनिमल टिश्यू से भी एक क्वेश्चन आता है। ये सिलेबस में नहीं है, ये भी सिलेबस में नहीं है। ये टॉपिक थोड़ा सा पढ़ लेंगे, एक बेसिक सा लाइन इसमें बताना है तुम्हें ऑर्गन एंड ऑर्गन सिस्टम वाले में।
चलो भाई तो स्टार्ट करें, सब लोग तैयार हैं? और कितने लोग विजेता टेस्ट सीरीज दे रहे हैं रोज? विजेता टेस्ट सीरीज रोज सुबह 9 बजे, रोज शाम 7 बजे और रोज शाम 7:45 में। कितने बच्चे दे रहे हैं विजेता टेस्ट सीरीज Unacademy के स्पेशल class में जो चल रही है? जो नहीं दे रहे हो बहुत कुछ तुम मिस कर रहे हो। डेली तुम 100 कॉन्सेप्ट छोड़ रहे हो, तुम, तुम ये समझो, है ना। तो कॉन्सेप्ट को डेली करते चले जाओ। आओ स्टार्ट करते हैं Structural Organisation in Animals से। हम जानते हैं हमारे इस दुनिया में यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर जैसे वैरायटी ऑफ ऑर्गेनिज्म सर्वाइव करते हैं। पूरी किंगडम मोनेरा यूनिसेलुलर है, पूरा प्रोटिस्टा यूनिसेलुलर है, फंजाई का ईस्ट यूनिसेलुलर है, बाकी सारे लगभग मल्टी सेलुलर ही होते हैं। यूनिसेलुलर, मल्टीसेलुलर, क्या यूनिसेलुलर भी वो सारे काम कर रहे हैं ना जो काम हम कर रहे हैं? डाइजेशन तो उनमें भी चल रहा, रेस्पिरेशन भी चल रहा, रिप्रोडक्शन भी चल रहा है। क्या यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में क्या एक ही सेल है और वो सारे काम कर रहा है? तो याद रखेंगे ज्यादातर मल्टीसेलुलर एनिमल्स में ये बेसिक फंक्शन जो होते हैं ना, ये बहुत ही ऑर्गेनाइज्ड मैनर में चलते हैं। जैसे जो मल्टीसेलुलर है उसमें डिफरेंट टाइप ऑफ सेल्स मौजूद होते हैं। जैसे अगर मैं हाइड्रा की बात करूं तो हाइड्रा मल्टीसेलुलर होता है। हाइड्रा एनिमल किंगडम का सिलेंटेरेटा फाइलम से बिलोंग करता है। हाइड्रा में डिफरेंट टाइप ऑफ सेल्स होते हैं। Number of cells in each type can be in thousand. मानकर चलो कि इनके 50 टाइप के सेल हैं, हर एक टाइप का सेल लगभग हजारों में जा सकता है। ये चीज याद रखना है तुम्हें। ह्यूमन बॉडी की बात करें, हमारी बॉडी तो बिलियंस ऑफ सेल्स की बनी है अलग-अलग फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए। डेफिनेशन है टिश्यू का, लाइन इंपॉर्टेंट है यहां से। मल्टी सेलुलर एनिमल्स में group of similar cells along with intercellular substances, ये क्या होता है? ये जितने भी सेल्स हैं सबको जोड़ने के लिए जो सबस्टांसेस इस्तेमाल की जाती हैं, ये सारे के सारे इंटरसेलुलर सबस्टांस होते हैं। एक खास काम करते हैं सब, सबको मिलाकर बोला जाता है टिश्यू। तो टिश्यू किसको बोलें? पहली इंपॉर्टेंट चीज, सिमिलर सेल्स होना चाहिए या डिसिमिलर सेल्स? सिमिलर सेल्स होना चाहिए। आपस में कौन से सबस्टांस से जुड़े हैं सब? इंटरसेलुलर सबस्टांस से, और एक स्पेसिफिक काम कर रहे हैं, ऐसे को बोलते हैं टिश्यू। ठीक है, चलें भाई आगे देखें। जितने भी कॉम्प्लेक्स एनिमल इस दुनिया में हैं, वर्टिब्रेट्स की बात हो रही है, वहां पे only 4 basic type of tissue present होते हैं। 4 बेसिक टाइप कहने का मतलब कौन-कौन से हुए?
जनरली चार ही तरह की बात की जाती है, एपिथेलियल, कनेक्टिव, मस्क्यूलर और न्यूरल टिश्यू की बात आती है। ये जितने भी टिश्यूज होते हैं ये सारे स्पेसिफिक प्रोपोर्शन में ऑर्गेनाइज्ड होते हैं। जैसे अगर हम स्टमक की बात करें तो यहां पे एपिथेलियल टिश्यू भी है, कनेक्टिव भी है, मस्क्यूलर भी है, न्यूरल भी है, तो सबका एक स्पेसिफिक प्रोपोर्शन है। दिल की बात करूंगा, मस्क्यूलर टिश्यू ज्यादा होगी, ऐसे ही लंग्स में होता है, ऐसे ही किडनी में। तो मुझे एक बात बताओ, क्या ये चार तरह के जो टिश्यू हैं सब जगह का सेम प्रोपोर्शन है? हमारे किडनी में, हमारे लंग्स में, हमारे स्टमक में, हमारे हार्ट में। याद रखना सब जगह का क्या चीज है, बिल्कुल अलग-अलग देखने को मिलता है। बात आती है कि जब दो या दो से ज्यादा ऑर्गन जब एक कॉमन फंक्शन को परफॉर्म कर रहे हैं, उन्हें ऑर्गन सिस्टम बोला जाएगा। सेल से बने टिश्यू, टिश्यू से बने ऑर्गन, ऑर्गन से बने ऑर्गन सिस्टम। जैसे डाइजेस्टिव सिस्टम की बात होती है तो डाइजेस्टिव सिस्टम में क्या लीवर भी काम कर रहा, पैनक्रियाज भी काम कर रहा है। तो डाइजेस्टिव सिस्टम में लीवर है, पैनक्रियाज है, स्टमक है, इंटेस्टाइन है। क्या कई सारे ऑर्गन्स मिलकर काम कर रहे हैं ना, तो बन गया डाइजेस्टिव सिस्टम। ऐसे ही रेस्पिरेटरी सिस्टम। तो सिस्टम एक अकेले ऑर्गन से मिलकर नहीं बनती, कई सारे ऑर्गन्स इसमें इन्वॉल्व होते हैं। सेल से बना टिश्यू, टिश्यू से ऑर्गन, ऑर्गन से ऑर्गन सिस्टम। क्या सबका बंटवारा बिल्कुल अलग-अलग है काम का? सेल को अलग काम सौंपा गया, टिश्यू को अलग काम सौंपा गया है, ऐसे ऑर्गन के काम अलग हैं। कह सकते हैं डिवीजन ऑफ लेबर बहुत अच्छा, काम का बंटवारा बहुत अच्छा। तो तुमसे पूछा जाए यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर में डिवीजन ऑफ लेबर कहां अच्छा है? डिवीजन ऑफ लेबर मल्टीसेलुलर में अच्छा होता है। एनिमल टिश्यू की अगर बात करें तो पूछा जाए अगर एनिमल टिश्यू के कितने टाइप्स होते हैं तो बोलेंगे चार। कौन-कौन से? एपिथेलियल, कनेक्टिव, मस्कुलर और न्यूरल। कितने होते हैं? चार तरह के होते हैं। E C M N broadly classify किया गया है चार में। सबके फंक्शन अलग-अलग, सबका स्ट्रक्चर अलग-अलग, इसी बेसिस पे टोटल चार टाइप किए गए हैं। नाम याद रखेंगे, एपिथेलियल, कनेक्टिव, मस्क्यूलर और न्यूरल टिश्यू। क्वेश्चन सामने है, क्वेश्चन सामने है, क्वेश्चन करें। In multicellular animals, a group of similar cells along with intercellular substance perform a specific function. Such an organization is called. Answer आ रहा है सी, टिश्यू। बात समझ में आ गई? जब बहुत सारे सेल्स आपस में मिलकर काम कर रहे हैं, इन्हें क्या बोला जाएगा? टिश्यू बोला जाएगा। ध्यान रखना। चलो ये क्वेश्चन लगाओ। In animals, tissues are broadly classified into, tissues are broadly classified into, एनिमल टिश्यू को क्लासिफाई कितने पार्ट में किया जाता है और जो प्लांट टिश्यू होते हैं उनमें कितना? आंसर डी आना चाहिए तुम्हारा। क्या सबका आंसर डी आ रहा है? डी आ रहा है तो तुम बिल्कुल सही हो, क्योंकि जब हमने एनिमल्स में बात की तो बताओ ये चार तरह के टिश्यू कौन थे? E, C, M, N, epithelial, connective, muscular और न्यूरल। जब प्लांट की बात हुई तो मेरिस्टेमेटिक और परमानेंट, यही दो तो टिश्यू रहेंगे वहां पे। समझ में आ गई बात? Animal tissues are broadly classified into four types. Animal tissue को चार टाइप में डिवाइड किया जाता है। तो वो चार टाइप कौन से होते हैं? वो चार टाइप्स कौन से होते हैं? तो बात चलती है टोटल चार चीजों की बात चलेगी, तो सब तो जानते ही हैं। ई, सी, एम, एन, बताओ आंसर डी आ रहा है, तो ये बात डी की चलेगी, एपिथेलियल, कनेक्टिव, मस्कुलर और न्यूरल। नेक्स्ट पेज पे आ जाएं। साथ में एनसीईआरटी जब पढ़ रहे हो, कॉपी जो, जो एनसीईआरटी है और साथ में एक पेन और पेंसिल लेकर बैठे हैं साथ में, और बिल्कुल जैसे जैसे मैं पढ़ रहा हूं ना वैसे वैसे तुम्हें भी पढ़ना है बिल्कुल। एपिथेलियल टिश्यू, एपी का मतलब क्या होता है? ऊपर। जब कोई चीज ऊपर में है वो एपिथेलियल टिश्यू की बात करते हैं हम, ठीक है। अब यहां पे ये तो सिंगुलर प्लुरल का खेल है, अगर सिंगुलर है तो एपिथेलियम है, प्लुरल है तो एपिथेलिया है। जब ये चीज ऊपर में है तो बिल्कुल फ्री सरफेस होगा। अब देखना जरा, चाहे तो ये बॉडी फ्लूइड को फेस कर रहा होगा, नहीं तो ये एनवायरमेंट को फेस कर रहा होगा। इसी लाइन का मतलब हमें नहीं समझ में आता, आओ देखते हैं जरा। अगर मैंने बोला ये ब्लड वेसल्स है हमारा, ब्लड वेसल्स में यहां पे तुम जानते हो क्या स्क्वैमस एपिथेलियम होती है। ब्लड वेसल्स में अंदर की तरफ कौन सी लेयर होती है? Squamous epithelium. तो जल्दी से बताओ, क्या स्क्वैमस एपिथेलियम जब यहां से ब्लड फ्लो कर रहा है तो क्या ये जो स्क्वैमस एपिथेलियम है क्या बॉडी फ्लूइड को फेस कर रहा है? लेकिन जो हमारी स्किन है ये कंपाउंड एपिथेलियम की बनी हुई है, तो क्या ये इस एनवायरमेंट को फेस कर रहा है? तो बस ये चीजें यहां पे याद रखेंगे कि जो एपिथेलियल टिश्यू होता है ये चाहे तो बॉडी फ्लूइड को फेस कर रहा होगा, क्योंकि अगर ये बनी है single squamous epithelium, simple squamous epithelium की, तो अगर ब्लड फ्लो हो रहा होगा तो इसके तो कांटेक्ट में आएगा ही आएगा। अब यहां पे आउटसाइड एनवायरनमेंट के लिए भी ये चीज होता है। अब यहां पे देखें, चाहे तो कवरिंग का काम करेगा, चाहे तो लाइनिंग का काम करेगा। ब्लड वेसल्स में जो हमने देखा था वो लाइनिंग का काम हो रहा था, और जो हमारे स्किन के ऊपर में हुआ वो कवरिंग का काम हो रहा था। यहां जितने भी सेल्स हैं सब आपस में कॉम्पैक्टली पैक्ड होते हैं। इंटरसेलुलर मैट्रिक्स बहुत ज्यादा या बहुत कम, लिटिल लिटिल होंगे, बहुत ही कम होंगे इंटरसेलुलर मैट्रिक्स, याद रखना।
एपिथेलियल टिश्यू के टोटल कितने टाइप होते हैं? तो टोटल दो टाइप होते हैं। क्या क्या? सिंपल एपिथेलियम और कंपाउंड एपिथेलियम। फिर से सुने, एनिमल टिश्यू के चार type, E C M N. Epithelial tissue के दो टाइप, सिंपल एपिथेलियम और कंपाउंड एपिथेलियम। सिंपल एपिथेलियम किसको बोलेंगे? अगर सिंगल लेयर ऑफ सेल से बना हुआ है तो सिंपल एपिथेलियम, दो या दो से ज्यादा लेयर का बना हुआ है तो बोलेंगे compound epithelium. Simple epithelium single layer of cell से बना हुआ है, लाइनिंग का काम करता है जनरली। क्या, कहां का लाइनिंग? हमारे बॉडी में बहुत सारी कैविटीज हैं, वहां का लाइनिंग यही करता है। एग्जाम्पल के तौर पे हमारी जो लंग्स है जिस विसरा में रखी हुई है वहां पे भी तो प्रेजेंट होता है ना, पेराइटल प्लूरा बोलते हैं, याद आ रहा होगा, विसरल प्लूरा बोलते हैं। वहां पे भी जो बात आती है तो लाइनिंग का काम कौन करेगा? Simple epithelium. जितने भी डक्ट है हमारे बॉडी में वहां पे भी लाइनिंग सिंपल एपिथेलियम, और जैसे ट्यूब्स हैं वहां पे भी सिंपल एपिथेलियम। तो याद रखना सिंपल एपिथेलियम इन तीनों जगहों पे जनरली प्रेजेंट होता है और कंपाउंड एपिथेलियम हमारे स्किन में होता है। अगर स्किन के ऊपर, स्किन को बनाने के लिए अगर कंपाउंड एपिथेलियम नहीं होती, हल्का सा भी खरोच लगता, डैमेज आ जाता पूरा का पूरा, ब्लड बाहर रिसने लगता। इसलिए कंपाउंड एपिथेलियम दो से ज्यादा लेयर्स का बनाया गया ताकि लेयर मोटी बने, और लेयर मोटी बनेगी तभी तो काम अच्छे से हो पाएगा। याद रहेगा, फिर से बोल रहा हूं, एनिमल टिश्यू के चार पार्ट, एपिथेलियल, कनेक्टिव, मस्कुलर और न्यूरल। सिंपल एपिथेलियम एक हमने देखा है, एक कंपाउंड एपिथेलियम, ये किसके पार्ट थे? एपिथेलियल टिश्यू के पार्ट थे। अब आगे सुनना, पहले हम लोग पढ़ने वाले हैं सिंपल एपिथेलियम। तो जितने भी चीजें होंगी सिंपल एपिथेलियम में, अब सेल का स्ट्रक्चर तो बदलता चला जाएगा, इसी के बेसिस पे इसके तीन टाइप हैं, स्क्वैमस, क्यूबॉइडल, कॉलमनर। बात आती है सर एक सिलेटेड भी तो होता है, सिलेटेड होता है लेकिन वो इसी का मॉडिफाइड पार्ट होता है, कॉलमनर वाले का मॉडिफाइड पार्ट होता है। ठीक है, यहां से तीन क्वेश्चन बनते हैं और बच्चे फंसते हैं इसमें। पहला क्या बनेगा? एनिमल टिश्यू के कितने टाइप? चार, epithelial, connective, muscular, neural. Epithelial tissue के कितने पार्ट? बोलेंगे दो, सिंपल और कंपाउंड। सिंपल एपिथेलियम के कितने पार्ट? तीन, कौन कौन से? स्क्वैमस, क्यूबॉइडल और कॉलमनर। समझ में आ गई बात? यही बच्चे फंसते हैं, इसको अच्छे से क्लियर रखना। ठीक है, आओ क्वेश्चन करो जरा। पहले डायग्राम देख लो, डायग्राम देख लो, थोड़ी देर में क्वेश्चंस भी कर लेंगे। पहले इस पेज को कंप्लीट कर लेते हैं, फिर क्वेश्चन करेंगे। देखो क्या ये स्क्वैमस एपिथेलियम है? स्क्वैमस एपिथेलियम के जितने भी सेल्स हैं वो बिल्कुल फ्लैट हैं, सारे सेल्स देख सकते हो बिल्कुल फ्लैट है, याद रखना फ्लैटेंड सेल्स। क्यूब जैसे सेल्स देख रहे हो तो बोला जाएगा क्यूब लाइक सेल्स इसको बोला जाता है, ठीक है। क्यूब जैसे सारे सेल्स यहाँ पे होंगे और यहाँ पे सारे फ्लैट जैसे मिलते हैं, तो ये क्यूबॉइडल हो गया। ये देखो ये लंबे लंबे पीलर की तरह दिख रहा है, पीलर लाइक सेल्स, ये कॉलमनर होता है, ये कॉलमनर सेल्स यहाँ पे ऐसे होता है, है ना। इसमें न्यूक्लियस वगैरह भी देख रहे हो तुम। अब आगे देखो, ये भी कॉलमनर ही है, ये कुछ और नहीं बल्कि ये भी कॉलमनर ही है। देखो ना गौर से, गौर से देखोगे तो इसी को जूम कर कर यहां दिखाया गया है, क्योंकि यहां पे सीलिया दिखाना था और यहां से सीलिया निकला हुआ है। तो बात समझ में आ गई, ये कॉलमनर सिलेटेड इसको कहा जाता है। तो डायग्राम पहचान लोगे एग्जाम में, थोड़ी देर में क्वेश्चन तो आएगा ही, डायग्राम पहचान लोगे ना। वैसे स्क्वैमस है फ्लैट वाला, क्यूबॉइडल है क्यूब जैसा, कॉलमनर है कॉलम जैसा, टॉल टॉल होगा बिल्कुल, ये भी टॉल ही है, और यहां से सीलिया निकले हुए हैं तो नाम बोला गया कॉलमनर सिलिएटेड। अब यहां पे क्या पूछा जाता है क्वेश्चन, पहले वो समझो। ये पैराग्राफ से क्वेश्चन बहुत आता है, पहले एग्जाम्पल बेस्ड क्वेश्चन आएंगे यहां से। पहले मैं बता दूं, एक स्क्वैमस एपिथेलियम है, एक क्यूबॉइडल एपिथेलियम है, कॉलमनर होते तो यही है सिंपल एपिथेलियम के पार्ट, लेकिन एक और होता है सिलेटेड एपिथेलियम, वो किसका मॉडिफाइड पोर्शन है? कॉलमनर का वो मॉडिफाइड पोर्शन है या क्यूबॉइडल का हो सकता है। पहला चीज पूछा जाएगा लोकेशन, और दूसरा एग्जाम्पल। ज्यादा पूछे जाते हैं एग्जाम्पल्स, एग्जाम्पल्स को हाईलाइट करेंगे। स्क्वैमस एपिथेलियम का ब्लड वेसल्स की दीवारें, air sacs of lungs, cuboidal की बात करें ducts of glands, tubular part of nephron, ठीक है। कॉलमनर एपिथेलियम की बात करें तो स्टमक और इंटेस्टाइन, सिलेटेड की बात करें तो ब्रोंकियोल्स एंड फेलोपियन ट्यूब। पहले तो इसको हाईलाइट करो और एक बार पढ़ने के बाद देखो, पढ़कर देखो एक बार। स्क्वैमस एपिथेलियम के कितने एग्जाम्पल हैं? दो एग्जाम्पल। क्या क्या याद रखना है? ब्लड वेसल्स की दीवारें, लंग्स की एयर सैक, इससे अच्छा अगर सिंपल कहना है तो एल्वियोलाई कह दो। क्यूबाइडल एपिथेलियम की बात करें तो डक्ट्स ऑफ ग्लैंड्स और ट्यूबुलर पार्ट ऑफ नेफ्रॉन, ठीक है, पीसीटी वगैरह। कॉलमनर एपिथेलियम में दो एग्जांपल, स्टमक और इंटेस्टाइन। सिलेटेड में दो एग्जांपल, ब्रोंकियोल्स और फेलोपियन ट्यूब। सारे इंपॉर्टेंट एग्जांपल्स हैं जो पूछे जाते हैं, सबके दो दो एग्जांपल हैं। एक बार खुद से रिकैप करने का ट्राई करना। Squamous epithelium, air sacs of lungs और वॉल ऑफ ब्लड वेसल्स। दूसरा, दूसरे की बात करें क्यूबाइडल एपिथेलियम, तो क्यूबाइडल एपिथेलियम में क्या बात करते हैं? Ducts of gland, tubular part of nephrons in kidney, PCT वगैरह, डीसीटी वगैरह। कॉलमनर एपिथेलियम में दो एग्जांपल, स्टमक और इंटेस्टाइन। और लास्ट एग्जांपल है हमारा सिलेटेड का, जिसमें आती हैं दो चीजें, ब्रोंकियोल्स आता है और फेलोपियन ट्यूब आता है। याद रहेगा, इंपॉर्टेंट है। अब देखो आगे क्या देखना है हमें।
पहली बात, यहाँ पे ये सिंगल लेयर, सिंगल कहने की जरूरत थोड़ी है सर, सिंगल तो सारे हैं, स्क्वैमस, क्यूबॉइडल, कॉलमनर सर सारे सिंगल हैं। क्यों ऐसा? सब सिंपल एपिथेलियम के ही तो पार्ट हैं, तो सिंगल सिंगल क्या याद रखना बार बार, सिंगल सिंगल बार बार क्या याद रखना, पता ही चल रहा है। अब आगे इसके कैरेक्टर देखें, फ्लैट सेल्स होते हैं, अभी जस्ट हमने देखा। बाउंड्रीज कैसी होंगी, इरेगुलर, इंपॉर्टेंट है, बाउंड्रीज इनकी इरेगुलर होती हैं और मेनली लंग्स वगैरह में होता है तो डिफ्यूजन होता है ना, सिंपल डिफ्यूजन हमारे लंग्स में, तो डिफ्यूजन बाउंड्री की तरह काम करता है, ठीक है। Cuboidal epithelium cube like cells थे, हो गया। अब यहां पे जो क्यूबाइडल एपिथेलियम प्रेजेंट होता है वो डक्ट ऑफ ग्लैंड्स में होगा। मेन काम क्या है, किसी भी चीज को सिक्रीट करना और किसी भी चीज को एब्जॉर्ब करने का काम होता है। कुछ याद आती है सेलेक्टिव रीएब्जॉर्प्शन, ट्यूबुलर सिक्रीशन, वो कहां होता है, नेफ्रॉन्स के ही कुछ पार्ट पे तो होता है, तो वो चीजें हमें याद रखनी है। नेक्स्ट पीसीटी की बात करें, यहां पर माइक्रोविलाई भी है, तभी तो एब्जॉर्प्शन बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। क्यूबाइडल एपिथेलियम हो गया। नेक्स्ट कॉलमनर की बात आती है, कॉलमनर की बात आएगी तो यहां पर स्टमक और इंटेस्टाइन में सिक्रीशन का काम होगा, कोई एंजाइम को सिक्रीट करना है तो, अगर खाने को एब्जॉर्ब करना है तो एब्जॉर्प्शन का काम यहां पे होगा। माइक्रोविलाई भी हो सकता है, छोटे छोटे सेल्स यहां पे हो सकते हैं। कॉलमनर एपिथेलियम की जनरली जो न्यूक्लियस होती है वो कहां होती है, बेस पे होती है। बेस पे कैसे, अगर मान के चलो ऐसा न्यूक्लियस है, मेनली बेस पे ही पाया जाता है, डायग्राम में तो कुछ भी दिखाया जाता है लेकिन ये बेस पे भी पाया जाता है, ठीक है। सिलिएटेड एपिथेलियम की अगर बात करेंगे तो बताओ सिलिएटेड एपिथेलियम कहां है? सिलिएटेड एपिथेलियम ब्रोंकियोल्स और फेलोपियन ट्यूब में है। मुझे बताओ अगर बात फेलोपियन ट्यूब की चल रही है तो फेलोपियन ट्यूब में सीलिया मौजूद होते हैं? फेलोपियन ट्यूब में सीलिया मौजूद होते हैं। वहां पे एम्पुला के पास लेकर जाना है ना ओवम को, तो ओवम को लेकर जाने वाला होगा कौन? वही तो सीलिया होंगे ना। तो फेलोपियन ट्यूब में ब्रोंकियोल्स की बात करते हैं, म्यूकस की बात याद आती होगी। म्यूकस जो आना चाहिए वो ऊपर की तरफ शिफ्ट होना चाहिए, तो वो काम किसका होता है वहां पे? सीलिया का काम होता है। एनसीईआरटी लिखती है सीलिया से पार्टिकल्स को भी निकाला जाएगा, सीलिया से म्यूकस को भी निकाला जाएगा। याद रहेगी चीजें? चलें देखते हैं क्वेश्चन कर कर कितने बच्चों को याद हो गया। पहला, the epithelial tissue are of, answer लगाओ जल्दी से। कॉलमनर और क्यूबाइडल दोनों की मॉडिफाइड पोर्शन होती है सिलिएटेड।
The epithelial tissue are of, सबका आंसर आ रहा है सी, सी आना चाहिए। कई लोगों का आंसर इसमें सी नहीं आता है, इसमें आंसर बी आता है। ज्यादातर लोगों का आंसर बी आता है। वो समझ लेते हैं इसको सिंपल, वो समझ लेते हैं नॉर्मल एनिमल में पूछा है। देखो लोगों के आंसर अलग-अलग आ रहे हैं। एपिथेलियल टिश्यू के दो ही टाइप है ना यार, सिंपल और कंपाउंड। बच्चे गलत कर रहे हैं, देख लो तुम, है ना। हम्म, तो बात करेंगे क्या, यही एक एक छोटी छोटी चीज। नीट में बहुत टफ क्वेश्चन नहीं आते हैं, नीट के ऑप्शंस होते हैं जबरदस्त, मैं बार बार बोलता हूं। एपिथेलियल टिश्यू कितने टाइप की, दो टाइप की होती है, सिंपल और कंपाउंड एपिथेलियम की बात यहां पे करेंगे। चलो next question, fill in the blanks, fill in the blanks, बताएं भाई क्या आंसर आ चुका है? आंसर डी आना चाहिए। पहले ही बात कर दिया टू और मोर लेयर्स की बात, और इसमें सिंगल लेयर की बात। टू और मोर लेयर आ गया, वैसे ही कंपाउंड लगाएंगे और इधर सिंगल के लिए सिंपल लगाएंगे। ठीक है, आंसर आ चुका होगा डी। नेक्स्ट, ये करो भाई, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। स्ट्रक्चर पहचानो और बताओ वो कहां पे प्रेजेंट हैं। मैच द कॉलम्स, आंसर आ जाना चाहिए, आंसर सी आना चाहिए, आंसर सी आना चाहिए। और चेक कर लेते हैं एक बार, क्या ये कॉलमनर मिल रहा है? कॉलमनर स्टमक और इंटेस्टाइन में मिलता है। ये स्क्वैमस एपिथेलियम है, ये हमें एयर सैक्स ऑफ लंग्स में मिलता है और हमें ये एल्वोलाई में तो मिल ही रहा है और ब्लड में, ब्लड वेसल्स में भी मिल रहा है। इसकी बात करें सिलेटेड कॉलमनर एपिथेलियम है। कॉलमनर की बात करें तो डायरेक्ट बोल सकते हैं यहाँ पे इसके बारे में फेलोपियन ट्यूब है, सिलेटेड दिख ही रहा है। और बाकी इसकी बात करें तो क्यूबाइडल एपिथेलियम है और cuboidal epithelium ducts of gland, tubular part of nephrons वगैरह में होता है। On the basis of a structural modification of the cell, simple epithelium is further divided into, further divided into. Answer आ रहा है सबका? चलो आंसर तुम्हारा आना चाहिए बी। कितने लोगों का आ रहा है बी? यहां पे बच्चे गलतियां करते हैं, चार टाइप लगा देते हैं, चार नहीं है, तीन ही है, तीन ही एनसीईआरटी ने साफ लिखा है, तीन ही टाइप है। कई बच्चे इसमें आंसर लगाएंगे सी, सामने दिख भी रहा है, बहुत सारे बच्चे आंसर सी लगा रहे हैं। सी नहीं जाएगा, आंसर बी जाएगा, अभी जस्ट बताया तुमको। नेक्स्ट, किसके पास माइक्रोविलाई होगी? किडनी में ऐसा क्या पार्ट है नेफ्रॉन का जिसके पास माइक्रोविलाई प्रेजेंट होती है?
जिसके पास माइक्रोविलाई प्रेजेंट है। आंसर आना चाहिए, answer A, PCT, proximal convoluted tubule, क्योंकि मैक्सिमम रीएब्जॉर्प्शन यहीं पे होती है। PCT। Read the following statement, find out the correct statement choose करें। चार तीन में से कौन है करेक्ट स्टेटमेंट? क्या सारे करेक्ट लग रहे हैं? हमने तो देखा ना स्क्वैमस एपिथेलियम है तो वो भी काम वैसा ही, क्यूबाइडल कॉलमनर की बात सिक्रीशन में और सिलेटेड एपिथेलियम का काम इधर उधर करने में। अगले पेज पे आ जाएं, पेज नंबर तीसरी पे आ जाएं। देखो क्या कह रहा है। कॉलमनर और क्यूबाइडल, इनसे सीलिया तो निकली ही थी पहले, एनसीईआरटी कह रही थी, लेकिन कॉलमनर और क्यूबाइडल ने सोचा कि भाई सिंपल एपिथेलियम जैसे कब तक रहेंगे। ठीक है, सिंपल एपिथेलियम में स्क्वैमस है वो तो बड़ा सिंपल है, वो एयर सैक्स ऑफ लंग्स में होता है, वॉल ऑफ ब्लड वेसल्स वगैरह में होता है, थोड़ा अलग बनने की कोशिश की जाए। सारे नहीं, कुछ कॉलमनर और क्यूबाइडल सेल ने ये बात सोची है, सारे नहीं, कुछ ने सोचा कि चलो कुछ स्पेशल बनने की कोशिश करते हैं। स्पेशल कैसे बने ये? सिक्रीट कर कर कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ निकाल रहे हैं ये। इनको क्या बोला गया? Glandular epithelium. बायोलॉजी में कहीं भी ग्लैंड आ जाए समझ लेना बात सिक्रीशन की हो रही है, ग्लैंड है तो कुछ सिक्रीट करने की बात हो रही है। क्या सारे कॉलमनर और क्यूबाइडल ने ऐसा सोचा? नहीं। Some of the columnar और cuboidal cells get specialized for secretion, इनको ग्लैंडुलर एपिथेलियम कहा गया। ग्लैंडुलर एपिथेलियम के टोटल दो टाइप्स होते हैं। कितने टाइप्स हैं? दो टाइप्स होते हैं। एक होता है यूनिसेलुलर, एक होता है मल्टीसेलुलर। ध्यान देंगे, एक होगा मल्टीसेलुलर और एक होगा यूनिसेलुलर। एग्जाम में यहीं से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, पूछा जाएगा एक ऐसा सेल का नाम बताएं जो यूनिसेलुलर है और कुछ चीज का सिक्रीशन करता है, तो वो कौन है? गॉबलेट सेल है। पूछा जाए मल्टीसेलुलर का एग्जाम्पल बताएं, वो सेलेब्री ग्लैंड है। गॉबलेट सेल से क्या निकलेगा? गॉबलेट सेल से म्यूकस निकलेगा। क्या अकेला सेल है ना? आइसोलेटेड है। ग्लैंडुलर कोई चीज निकाल रहा होगा तो गॉबलेट सेल क्या निकालता है? एलिमेंट्री कनाल हमारे स्टमक में, हमारे स्टमक में म्यूकस निकालता है ताकि एचसीएल का असर इस पे ना हो हमारे स्टमक के दीवारों पे। यहां आइसोलेटेड सेल था, लेकिन मल्टीसेलुलर की बात करें यहां क्लस्टर ऑफ सेल्स हैं। हमारे पास कितने पेयर सलाइवरी ग्लैंड्स हैं? तो बोलते हैं तीन पेयर हमारे पास हैं। वो बक्कल कैविटी के अंदर हैं या बक्कल कैविटी के बाहर हैं? होते बक्कल कैविटी के बाहर हैं, लेकिन उनका सिक्रेशन अंदर की तरफ होता है। इंपॉर्टेंट लाइन एनसीईआरटी की है डाइजेशन की।
On the basis of mode of pouring of their secretion, pouring का मतलब होता है ना कि वो अपने सबस्टांसेस को कहां डाल रहे हैं, वो अपने सिक्रीशंस को कहां डाल रहे हैं। सिक्रीशंस के बेसिस पे ग्लैंड्स को दो कैटेगरी में डिवाइड किया जाता है, एक होता है एक्सोक्राइन और एक होता है एंडोक्राइन। जैसे हमारे जो हार्मोन्स हैं वो हमारे ब्लड में जाते हैं तो वो एंडोक्राइन कहा जाता है। एक्सोक्राइन जहां पे डक्ट हो, जैसे मानकर चलते हैं पैनक्रिएटिक डक्ट है, वहां पे पैनक्रिएटिक एंजाइम सिक्रीट किए जाते हैं। लीवर की बात करें तो सिस्टिक डक्ट होता है गॉल ब्लैडर के पास, तो वहां से प्रोड्यूस किए जाते हैं, बहुत सारे जूस वगैरह प्रोड्यूस की जाती है। जब कभी भी हार्मोन्स की बात आए एंडोक्राइन, जब कभी एंजाइम या जूस की बात आए तो कह देना एक्सोक्राइन। तो क्या मैं कह दूं एक्सोक्राइन के पास डक्ट होगा, एंडोक्राइन के पास डक्ट की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि एंडोक्राइन का डायरेक्ट सिक्रीशन ब्लड में होता है। और तुम तो जानते हो एंडोक्राइन के बारे में, एंडोक्राइन ग्लैंड कौन कौन है, पैनक्रियाज है, थाइमस है, ये सब सब हमारे एंडोक्राइन ग्लैंड्स होते हैं। एक्सोक्राइन ग्लैंड का सिक्रीशन क्या क्या है जो डक्ट में आएगा, म्यूकस, सलाइवा, ईयर वैक्स जो कान में निकलता है सेरोमिनस ग्लैंड से, ऑयल, सेबेशियस, मिल्क है, डाइजेस्टिव एंजाइम्स हैं, और भी बहुत सारे सेल प्रोडक्ट्स जितने भी हैं, जितने भी सेल प्रोडक्ट्स हैं वो सारे के सारे निकलते कहां से हैं, एक्सोक्राइन से निकलते हैं। ये किसके थ्रू निकलेंगे, डक्ट या ट्यूब के थ्रू। लेकिन इसके जस्ट अपोजिट एंडोक्राइन ग्लैंड के पास कोई डक्ट नहीं होता है, do not have ducts. Endocrine glands के प्रोडक्ट को हार्मोन्स कहते हैं और डायरेक्ट ये निकल जाते हैं किसमें, फ्लूइड में, डायरेक्ट हमारे ब्लड में ये निकल जाते हैं, आराम से काम चलता रहता है। ये कहानी थी सिंपल एपिथेलियम की। ये वाला चीज याद रखना कि सिंपल एपिथेलियम के ही कॉलमनर और क्यूबॉइडल मॉडिफाई करके ग्लैंडुलर में, और यहां पे ग्लैंड्स को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। देखें जरा सा, ये यूनिसेलुलर ग्लैंड है क्योंकि एक एक सिंगल सेल है और यहां से म्यूकस देख सकते हो निकल रहा है। इसके बाद ये मल्टी सेलुलर ग्लैंड है, बहुत सारे सेल्स हैं, है ना, बहुत सारे सेल्स हैं और वहां से सिक्रीशन देखो ये निकल रहा है, ये है ना, बहुत सारे सिक्रीशन निकल रहे हैं। तो डायग्राम एग्जाम में आ चुका है पहचानने के लिए यूनी और मल्टी। अब देखो जरा सा एक बात, अब बात करते हैं कंपाउंड एपिथेलियम के बारे में। तो मुझे बताओ सिंपल एपिथेलियम में कितने लेयर ऑफ सेल्स थे? सिंपल एपिथेलियम में सिंगल लेयर ऑफ सेल्स था। इसमें बात करेंगे तो क्या मल्टी लेयर्ड होंगे? क्यों? प्रोटेक्शन जो देना है। सिंपल एपिथेलियम का मेन काम था क्या था? सिक्रीशन और एब्जॉर्प्शन। इनका लिमिटेड रोल होगा इसमें, क्योंकि इनका काम तो मेन प्रोटेक्शन का है। इनका मेन काम प्रोटेक्शन है, चाहे वो केमिकल स्ट्रेस से हो चाहे मैकेनिकल स्ट्रेस से हो। जैसे मानकर चलो किसी ने तुम्हें एक तमाचा मार दिया, मैकेनिकल स्ट्रेस था वो, फिर भी तो तुम बच गए ना।
फिर भी तो ऐसा नहीं हुआ ना कि ब्लड वेसल्स फट गए, ऐसा तो नहीं होता। तो ये किसकी वजह से हो रहा है? कंपाउंड एपिथेलियम की वजह से हो रहा है। कहां कहां है कंपाउंड एपिथेलियम? हमारे स्किन के ड्राई सरफेस पे मौजूद हैं, हमारे बक्कल कैविटी के अंदर भी मौजूद हैं, हमारे फेरिंग्स में भी हैं, हमारे सलाइवरी ग्लैंड्स के डक्ट्स में भी हैं, हमारे पैनक्रियाज के डक्ट, पैनक्रियाटिक डक्ट में भी हैं। अब आते हैं आखिरी पैराग्राफ एपिथेलियल टिश्यू का, जहां से क्वेश्चन आना तय होता है। एक तो सिंपल एपिथेलियम के एग्जांपल्स पूछे जाते हैं और एक यहां से क्वेश्चन आता है। जितने भी एपिथेलियल सेल्स हैं सब चाहते होंगे आपस में जुड़े रहें, वहां पर मैट्रिक्स हमेशा कम होगी, पहले भी एनसीईआरटी ने याद दिलाया। जितने भी एनिमल टिश्यूज होते हैं सब में कुछ ना कुछ जंक्शंस जरूर होता है, ताकि आपस में एक स्ट्रक्चरल लिंक हो और फंक्शनल लिंक हो, दोनों चीजें जरूरी हैं। आपस में स्ट्रक्चर में भी लिंक हो और अंदर के साइटोप्लाज्म वगैरह में भी लिंकेज चल रहा हो, काम भी मिले जुले होने चाहिए। इसके बेसिस पे सेल जंक्शंस के कितने टाइप होते हैं? तीन। ये एपिथेलियल टिश्यू में तो होते ही हैं, प्लस कनेक्टिव में भी होते हैं, मस्क्यूलर में भी होते हैं, न्यूरल में भी होते हैं। सुनेंगे ध्यान से, एपिथेलियल, कनेक्टिव, मस्क्यूलर और न्यूरल चारों जगह पे ये जंक्शंस मौजूद होते हैं। लेकिन बस एक बात याद रखेंगे, मस्क्यूलर टिश्यू के स्केलेटल वाले टिश्यू में नहीं होता। फिर से सुने, मस्क्यूलर टिश्यू में स्केलेटल मसल्स में ये जंक्शन नहीं पाए जाते, इंपॉर्टेंट है। अब बात आती है एग्जाम में काफी कंफ्यूजन हो जाता है कैसे करेंगे। तीन तरह के जंक्शन हैं, ये टैग है, टाइट जंक्शन, एडहेरिंग जंक्शन और गैप जंक्शन। सब मैं थोड़ी थोड़ी बस टर्म बता रहा हूं, वहीं से याद रख लेना। घर में नल से पानी गिर रहा होता है, उसको टाइट करते हैं, लीकेज बंद हो जाती है। टाइट जंक्शन क्या लीकेज को रोकेगा? एडहेरिंग, जितने भी फेविकॉल वगैरह होते हैं, अगर तुमने ध्यान से कभी देखा होगा तो उस पर लिखा होता है एडहेसिव इन नेचर। एडहेसिव कहने का मतलब चिपचिपा सा, चिपक जाएगा। एडहेसिव कहने का मतलब चिपक जाएगा। तो जब भी बात आएगी एडहेरिंग जंक्शन की, तो यहां पर सब चिपक जाएगा। तो जितने भी पड़ोसी सेल्स हैं सब क्या हो जाएंगे? चिपक जाएंगे। सीमेंटिंग कौन से? नेबरिंग सेल्स आपस में चिपक जाएंगे, इसमें ये याद रखना। और नेक्स्ट बात, यहां पे गैप जंक्शन है, गैप है तो कम्युनिकेशन से उस गैप को भर दो। बस ये तीन वर्ड एग्जाम में आ जाएं, आराम से तुम कर लेना। टाइट जंक्शन में लीकेज को रोकेगा, एडहेरिंग जंक्शन में आपस में नेबरिंग सेल्स, पड़ोसी वाले सेल्स को जोड़ने का काम करेगा, गैप जंक्शन में सब जुड़ेंगे, कम्युनिकेशन होगा किसका? साइटोप्लाज्म का, ताकि एक दूसरे में आयन का, छोटे-छोटे मॉलिक्यूल का और कभी-कभी बड़े-बड़े मॉलिक्यूल का एक्सचेंजिंग आराम से हो जाएगा।
ठीक है, टाइट जंक्शन में लीकेज की बात, एडहेरिंग जंक्शन में नेबरिंग सेल्स में सीमेंटिंग, जुड़ जाएंगे आपस में, गैप जंक्शन में कम्युनिकेशन, जिसके चलते आयंस का ट्रांसफर होता रहेगा। Question, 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 question. Some of the columnar और cuboidal cells get specialized for secretion. Answer आना चाहिए तुम्हारा डी। ग्लैंडुलर एपिथेलियम कहते हैं इन्हें, और हमने देखा ये दो टाइप के होते हैं, यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर। नेक्स्ट डायग्राम को पहचाने, क्या आंसर आ रहा है सबका? सी। सी आना चाहिए क्योंकि ये बहुत सारे सेल्स हैं, तो कह दो मल्टी सेलुलर। एक ही सेल है कह दो यूनिसेलुलर। मल्टी का एग्जांपल सलेवरी ग्लैंड, यूनि का एग्जांपल गॉबलेट सेल। यही तो बस चीजें ध्यान रखनी है हमें। आंसर क्या जाएगा? सी। आंसर क्या जाएगा? सी जाएगा, है ना। Multicellular gland epithelium, salivary gland और unicellular glandular epithelium like goblet cells of alimentary canal. Mode of pouring of their secretions, gland को कितने पार्ट में कैटेगराइज करोगे? डायरेक्ट आंसर क्या जाना चाहिए? क-, काफी बच्चे पहला देखकर आंसर सिर्फ लगा देते हैं, और भी चीजें देखो जरा तुम। आंसर डी जाएगा। क्यों? क्योंकि एक्सोक्राइन का ठीक है एक्सोक्राइन, लेकिन एंडोक्राइन का एक और नाम डक्टलेस ग्लैंड भी तो है। तो ओवरऑल दो कैटेगरीज मिलेंगे यहाँ, both A and C. Next, कितने टाइप के सेल जंक्शंस हैं? कितने टाइप के सेल जंक्शंस हैं? आंसर आ चुका है, टोटल तीन टाइप के सेल जंक्शंस होते हैं। नेक्स्ट देखते हैं कितने लोग कर पाते हैं, जंक्शंस को पहचान पाते हैं टर्म्स के अकॉर्डिंग। छोटे छोटे टर्म्स हैं, जैसे टाइट जंक्शन है, लीकेज देखना है, गैप जंक्शन है, कम्युनिकेशन देखना है, एडहेरिंग जंक्शन है, सीमेंटिंग नेबरिंग सेल्स देखना है। मतलब आंसर तुम्हारा बी आ रहा होगा। आंसर आ रहा है सबका बी। एडहेरिंग है, सीमेंटिंग देखो, गैप है, कम्युनिकेशन देखो, टाइट है, लीकेज देखो। कर पा रहे हैं सब लोग? Answer B. Next, next हमें चलना है कनेक्टिव टिश्यू में। पूछा जाए हमारे बॉडी में जितने भी कॉम्प्लेक्स एनिमल, हम लोग कॉम्प्लेक्स ही हैं, जितने भी बॉडी हमारी है कॉम्प्लेक्स एनिमल की, उसमें पूछा जाए सबसे ज्यादा अबंडेंट और सबसे ज्यादा पूरे बॉडी में जो बिखरा हुआ टिश्यू है वो कौन सा टिश्यू है? आंसर लगाएंगे कनेक्टिव टिश्यू।
Which one of the following is the most abundant and widely distributed in the body of complex animal? कौन सा टिश्यू? तो बोलेंगे कनेक्टिव टिश्यू के बारे में। ऑप्शंस में कनेक्टिव, एपिथेलियम, मस्कुलर, न्यूरल चारों होंगे, तो याद रखना कनेक्टिव है। नाम कनेक्टिव टिश्यू क्यों पड़ा? क्योंकि लिंकिंग का काम करते हैं। हमारी 206 हड्डियां जुड़ी हुई हैं सब। सपोर्टिंग अदर टिश्यूज या ऑर्गन्स को भी सपोर्ट करने का काम करती हैं, जैसे हमारे लीवर, हमारे स्टमक, सब कुछ बिल्कुल पूरी तरीके से अरेंज्ड है, कहीं ना कहीं सहारा कनेक्टिव टिश्यू ने दे रखा है। एक हड्डी को दूसरे हड्डी से जोड़ने के लिए लिगामेंट का सहारा लेते हैं। जानते हो ना, बोन को बोन से जोड़ने का काम लिगामेंट करता है, बोन को मसल से जोड़ने का काम टेंडन करता है। भाई बहुत इंपॉर्टेंट है। ऊपर वाला ट्रिक है बबली, ऊपर वाला ट्रिक है बबली। बोन टू बोन की बात करें तो लिगामेंट्स की बात करेंगे, ठीक है, और बोन टू मसल्स की बात करें तो टेंडन जोड़ने का काम करेगा। तो याद रखेंगे बबली और बीएमटी। कनेक्टिव टिश्यू के दो पार्ट होते हैं, सॉफ्ट से लेकर स्पेशलाइज तक का पार्ट होता है, बीच में डेंस भी होता है। सॉफ्ट कनेक्टिव टिश्यू से लेकर स्पेशल तरह के भी कनेक्टिव टिश्यू होते हैं। हमारे बोन, हमारे ब्लड, हमारे लिम्फ, ये सब सब कनेक्टिव टिश्यू में आते हैं, लेकिन वो स्पेशल कैटेगरी में आते हैं। ये क्वेश्चन 2012 एआईपीएमटी मेंस का है, इंपॉर्टेंट है ये। लेबलिंग पूछी गई थी एग्जाम में, जो अमीबा के जैसा शेप मिलेगा कह देना मैक्रोफेज है वो, जो ऐसा मिलेगा जहां से हिस्टामिन वगैरह का सिक्रेशन होगा वो मस्त सेल है। तो एक मैक्रोफेज हो गया, एक मास्ट सेल हो गया। आगे सुनो, ये फाइब्रोब्लास्ट है, कहीं पे भी ब्लास्ट आ जाए समझ जाना कुछ ना कुछ तो निकालेगा ये। फाइब्रोब्लास्ट है तो फाइबर निकालने का काम कर रहा है, फाइबर निकल रहा है मतलब कोलेजन फाइबर निकल रहा है। फाइब्रोब्लास्ट से कोलेजन फाइबर्स निकलते हैं, ठीक है। ये चीज हो गई कंप्लीट। अब आगे सुने, ये डायग्राम किसका है? एरियोलर टिश्यू का डायग्राम है ये। एरियोलर टिश्यू बहुत इंपॉर्टेंट डायग्राम याद रखेंगे। ये एडिपोज टिश्यू का है। तुम तो जानते हो जितने भी फैट स्टोर होते हैं वो सारे के सारे कहां होते हैं? एडिपोज टिश्यू में। तो फैट स्टोरेज एरिया यही है। ये ब्लैक वाला क्या है? न्यूक्लियस, और बाकी ये सब, ये सब सब प्लाज्मा मेम्ब्रेन है। तो याद रखना वहां पे फैट स्टोरेज होता है। ये तो रही डायग्राम की बात। कार्टिलेज, बोन, एडिपोज, ब्लड, ये सब सब कनेक्टिव टिश्यू के हिस्से में आते हैं। कनेक्टिव टिश्यू में अगर ब्लड को छोड़ दें, सारे जितने भी कनेक्टिव टिश्यू के सेल्स हैं सब फाइबर का सिक्रेशन करते हैं, और वो फाइबर एक प्रोटीन होता है जिसका नाम चाहे तो कोलेजन बुला दें और चाहे तो इलास्टिन बुला दें। दो तरह के फाइबर एनसीईआरटी बताती है, होते और भी फाइबर हैं, रेटिकुलर फाइबर्स वगैरह।
दो फाइबर्स बताती है एनसीईआरटी, कोलेजन और इलास्टिन। तो याद रखेंगे दो तरह के फाइबर्स सिक्रेट होने का काम होता है। और दोनों फाइबर्स का नेचर कैसा है, प्रोटीन, लिपिड या कार्ब? तो बोलेंगे प्रोटीनियस नेचर के ये निकलते हैं फाइबर्स। क्या ब्लड फाइबर निकालेगा? बहुत इंपॉर्टेंट लाइन, ब्लड फाइबर निकालेगा तो नहीं, ब्लड फाइबर नहीं निकालता। ये जो फाइबर्स निकल रहे हैं सेल्स के थ्रू, चाहे वो किसी तरह से निकले, वो क्या प्रोवाइड करते हैं? स्ट्रेंथ, इलास्टिसिटी और फ्लेक्सिबिलिटी दे रहे हैं हमारे टिश्यू को। मैं कान की बात करूं, कान में एक फ्लेक्सिबिलिटी है तो फ्लेक्सिबिलिटी देने का काम कर रहा है। हड्डियों में स्ट्रेंथ है, वो अलग फाइबर से आई है, और ऐसी इलास्टिसिटी, फ्लेक्सिबिलिटी हमारे टिश्यू को मिलती है। ये बार-बार सेल्स कौन है? ये सेल्स एक दो नहीं, बहुत तरह के सेल्स पाए जाते हैं कनेक्टिव टिश्यू में। मास्ट सेल भी एक सेल है जो हिस्टामिन वगैरह का सिक्रेशन करता है। मैक्रोफेज भी एक तरह का सेल है। ऐसे करके टोटल बहुत सारे सेल्स पाए जाते हैं कनेक्टिव टिश्यू में। सेल्स और क्या सिक्रीशन करते हैं? मॉडिफाइड पॉलीसेकेराइड्स का सिक्रीशन करते हैं, जो एज ए मैट्रिक्स का काम करता है। क्या होता है ये मैट्रिक्स का काम? जैसे मान के चलो बहुत सारे सेल्स हैं, बहुत सारे सेल्स हैं, उनके बीच में तो कुछ ना कुछ होना चाहिए ना। जैसा सिंपल सी बात है, हमने सरिया बिछाया, हमने रॉड बिछाया, ऊपर से छत का जो आरसीसी होती है ना, जो ढलाई कहते हैं या आरसीसी बोलते हैं, तो जो आरसीसी होती है उसको करने के लिए पहले सरिया बिछाई जाती है, उसमें क्या फिर डालते हैं हम सीमेंट, बजरी, पानी वगैरह डालते हैं मिक्स कर कर। वो जो सेल्स हैं वो कहीं ना कहीं सरिया का काम कर रहे हैं, जो बीच में हम डाल रहे हैं इन सब में वो मैट्रिक्स का काम कर रहे हैं। बस इतना याद रखेंगे, मैट्रिक्स वो ग्राउंड सबस्टांस है जिसका सीमेंटिंग हम कर कर डाल रहे हैं। कनेक्टिव टिश्यू को टोटल तीन टाइप में डिवाइड किया जाता है। कनेक्टिव टिश्यू को टोटल तीन टाइप में डिवाइड किया जाता है। एक होता है लूज कनेक्टिव टिश्यू, एक डेंस कनेक्टिव टिश्यू और एक स्पेशलाइज्ड। लूज है, डेंस है और स्पेशलाइज्ड है, ये तीन तरह के कनेक्टिव टिश्यू होते हैं। सबसे पहले नजर लूज कनेक्टिव टिश्यू पे, फिर डालेंगे नजर डेंस पे। लूज कनेक्टिव टिश्यू के पास सेल्स होती हैं, सबके पास सेल होगा, फाइबर्स भी होती हैं, लेकिन इसमें जो फाइबर्स होते हैं वो लूजली अरेंज्ड होते हैं, इसलिए लूज होता है। घर पे जो ऊपर में छत बनाने के लिए जो हम सरिया बिछा रहे हैं, जो हम सरिया बिछा रहे हैं ऊपर में, अगर मानकर चलते हैं वो हार्ड नहीं हो, वो उसमें स्ट्रेंथ नहीं हो, अगर उसमें फ्लेक्सिबिलिटी हो, तो क्या वो ऊपर से नीचे की तरफ झूल जाएगा छत हमारा? सेम ऐसा ही होता है। लूज कनेक्टिव टिश्यू की बात कर रहे हैं, यहाँ फाइबर्स कैसे हैं? लूजली अरेंज्ड होते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे एरियोलर टिश्यू, जो हमारा स्किन है, इसके नीचे दो तरह के टिश्यू मिलते हैं, एक मिलता है एरियोलर टिश्यू और एक मिलता है एडिपोज टिश्यू।
एरियोलर टिश्यू स्किन के नीचे होता है। एडिपोज टिश्यू ये भी स्किन के नीचे ही होता है। बिनिथ कहने का मतलब स्किन के नीचे होगा। वहां पे क्या काम कर रहा है? एपिथेलियम, बहुत इंपॉर्टेंट काम। ये बात हमेशा याद रखेंगे। अगर मैं तुमसे बात करूं कि अगर कहीं भी एपिथेलियम होगा, हम बार बार कह रहे थे एपिथेलियम ऊपर होगा, एपिथेलियम ऊपर होगा, लेकिन किसके ऊपर होगा ये बात है। हमेशा किसके ऊपर होगा तो ये बात याद रखेंगे, जब कभी भी एपिथेलियम होगा उसके नीचे बात पक्की है कनेक्टिव टिश्यू होगी। ऊपर एपिथेलियम नीचे कनेक्टिव, बीच में बेसमेंट सब्सटेंस होता है वहां पे भरा हुआ। ये basement membrane, basement substance NCERT ने भी लिखा है breathing and exchange of gases में, जब पढ़ते हैं एल्वोलाई के बारे में। तो अब अगर बात करें, यहां पे फाइब्रोब्लास्ट होगा जो कि कोलेजन फाइबर वगैरह सिक्रीट करने का काम करेगा, यहां पे मैक्रोफेज होगा और यहां पे मास्ट सेल होगा। तो एरियोलर टिश्यू में क्या क्या मिला? फाइब्रोब्लास्ट, मैक्रोफेज, मास्ट सेल। कोई नया बात नहीं है, हमने डायग्राम देखा अभी एरियोलर टिश्यू का। एडिपोज टिश्यू का मेनली काम क्या स्टोर करना होता है? फैट स्टोर करना, याद रखेंगे। अब एक बात सुने, हमें कहीं मार्केट से पता चला या यूट्यूब से पता चला कि सोयाबीन में बहुत ज्यादा प्रोटीन होता है, तो हम सोयाबीन खूब खाने लगे, एक एक दिन में मान के चलो आधा केजी एक केजी खाने लगे। क्या उतना प्रोटीन हमारा बॉडी इस्तेमाल कर लेगा? नहीं, जितना इस्तेमाल करना है उतना तो करेगा। एक्स्ट्रा प्रोटीन भी ले रहे हो वो भी किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? फैट में, और इसी एडिपोज टिश्यू में जाकर वो कन्वर्ट हो जाएगा। सिंपल सी बात है, अगर एक्स्ट्रा खाना खा लेते हैं वो बॉडी हमारा फैट के फॉर्म में स्टोर कर लेता है, इसलिए तो हमारे फैमिली पैक जल्दी से बन जाते हैं, है ना। सिक्स पैक बनने में महीनों लगते हैं, फैमिली पैक बहुत जल्दी बनती है। याद रहेगा ये एरियोलर टिश्यू भी स्किन के नीचे, एडिपोज भी स्किन के नीचे, फैट स्टोर करने के लिए एडिपोज रहता है, बस ये चीज याद रखनी है। और लूज कनेक्टिव टिश्यू में जो फाइबर्स होते हैं वो लूजली अरेंज्ड होते हैं। नेक्स्ट, फाइबर्स और फाइब्रोब्लास्ट कॉम्पैक्टली पैक्ड किसमें होंगे? Dense connective tissue. तुम्हें लग रहा होगा कि अच्छा नाम भी ऐसा ही पड़ा, अच्छा लूज इसलिए पड़ा क्योंकि फाइबर्स यहां लूजली अरेंज थे, अच्छा यहां पे डेंस इसलिए पड़ा क्योंकि यहां पे कॉम्पैक्टली अरेंज थे। अच्छा आगे सुनो, बात ओरिएंटेशन की चलेगी। एक होता है रेगुलर कनेक्टिव टिश्यू और एक होता है इरेगुलर। डायग्राम से देखकर खुद ही पहचान जाओगे तुम। डायग्राम देखो, क्या जितने भी कोलेजन फाइबर्स हैं क्या रेगुलर अरेंज्ड आ रहे हैं? ओरिएंटेशन रेगुलर आ रहा है। यहां पे ओरिएंटेशन देखो, क्या इरेगुलर लग रहा है तुम्हें? ये ओरिएंटेशन क्या तुम्हें इरेगुलर लग रहा है? तो बस ये रेगुलर और इरेगुलर पहचान सकते हैं।
जब डेंस रेगुलर कनेक्टिव टिश्यू होती है तो जितने भी कोलेजन फाइबर्स होते हैं सब बिल्कुल पैरेलल फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं। इसके एग्जाम्पल याद रखेंगे, अभी जस्ट मैंने बताया टेंडन। टेंडन का काम क्या होता है? मसल्स को बोन से अटैच करना। और लिगामेंट्स का क्या काम होता है? बोन से बोन को कनेक्ट करने का काम होता है। यहीं पे लिखना, डेंस रेगुलर का एग्जाम्पल क्या है? तुमसे पूछा जाता है ये एग्जाम में, डेंस रेगुलर का एग्जाम्पल क्या है, तो बोलेंगे टेंडन और लिगामेंट। टेंडन और लिगामेंट किसके एग्जाम्पल हैं? तो टेंडन और लिगामेंट डेंस रेगुलर टिश्यू के एग्जाम्पल हैं। डेंस इरेगुलर की बात आए तो यहां पर भी फाइब्रोब्लास्ट, यहां पे भी ये चीजें होती हैं, ओरिएंटेशन बिल्कुल क्या होता है, अलग। और ये भी कहां है, स्किन के नीचे में होता है। आओ जरा क्वेश्चन करने का टाइम है, क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन आ चुका। In all connective tissues except, किसको छोड़कर सारे सेल फाइबर प्रोड्यूस कर रहे थे, किसको छोड़कर? आंसर आ चुका होगा, हमने बात की थी ब्लड को छोड़कर सारे सेल फाइबर प्रोड्यूस करते हैं, आंसर सबका ब्लड आ रहा होगा। नेक्स्ट, इस डायग्राम को देखें और बताएं, लोकेशन भी। आंसर आना चाहिए, आंसर डी आ रहा है तो तुम बिल्कुल सही हो, आंसर डी आना चाहिए। देखकर पहचान सकते हैं, एडिपोज है, ये एरियोलर है, ये इरेगुलर है, ये रेगुलर है, इतना तो पहचान ही सकते हैं ना, तो आराम से चीज पता चल गया होगा। ठीक है, आ रहा है सबका आंसर डी, बहुत अच्छा। नेक्स्ट, सपोर्ट फ्रेमवर्क का कौन काम कर रहा होता? अभी लाइन पढ़ा था हमने। Which of the following connective tissue often serve as a support framework for epithelium? Answer A आना चाहिए। अभी जस्ट पढ़ा था हमने, areolar tissue often serves as a support framework, क्योंकि एपिथेलियम टिश्यू तो ऊपर की तरफ होती है, नीचे की तरफ कनेक्टिव। कनेक्टिव में कौन होगा? एरियोलर। एरियोलर के ऊपर में हमेशा एपिथेलियम होती है। नेक्स्ट, जब एक्सेस ऑफ न्यूट्रिएंट्स जो इस्तेमाल नहीं हो पाते हैं इमीडिएटली, इनको फैट और स्टोर कर लिया जाता है किसमें? आंसर लगाएं बी। अभी बात हुई थी एडिपोज टिश्यू में फैट स्टोरेज होती है। डायग्राम को पहचाने, यही क्वेश्चन नीट में आया हुआ है। आंसर आ गया होगा, आंसर बी जाना चाहिए। डी में मास्ट सेल को दिखाया गया है, ए में मैक्रोफेज को दिखाया गया है, बी में फाइब्रोब्लास्ट को, और वहां से कोलेजन फाइबर्स निकल रहे हैं। अब यहां पे पहचानना है कौन है लूज, कौन है डेंस, कौन है स्पेशलाइज्ड।
Loose connective tissue, dense, regular. अभी मैंने एग्जांपल्स भी लिखवाए थे। आंसर आ जाना चाहिए, आंसर आना चाहिए तुम्हारा डी। मतलब स्पेशलाइज तो आएगा नहीं क्योंकि ब्लड, बोन वगैरह कुछ दिया है नहीं, तो आंसर आ रहा होगा टेंडन की बात करें तो रेगुलर, लिगामेंट की भी बात करें तो रेगुलर, और एरियोलर की बात करें या एडिपोज की बात करें तो लूज कनेक्टिव टिश्यू में जाएगा। यहां तक क्लियर है? अब आगे सुने। हम्म, नेक्स्ट, कार्टिलेज है, बोन है, ब्लड है, ये स्पेशल कनेक्टिव टिश्यू में आते हैं। फिर से मैं एक बार बोल दूं, लूज कनेक्टिव टिश्यू में एरियोलर और एडिपोज, डेंस कनेक्टिव टिश्यू में बात की जाए तो डेंस में हमने टेंडन और लिगामेंट्स की बात की, ठीक है। और उसके बाद जो हम लोग देख रहे हैं अभी स्पेशलाइज्ड कनेक्टिव टिश्यू, इसमें तीन एग्जांपल्स याद रखेंगे, कार्टिलेज, बोन और ब्लड। सबसे पहली चीज कार्टिलेज जो होती है, कार्टिलेज की जो सेल्स होते हैं उन्हें कॉन्ड्रोसाइट्स कहा जाता है। कार्टिलेज के जो सेल्स होते हैं इन्हें कॉन्ड्रोसाइट्स कहा जाता है, तभी तो कार्टिलेज के स्टडी को हम कॉन्ड्रोलॉजी के नाम से जानते हैं। सॉलिड होती है ये, प्लायबल होती है। कैसे? कान जो है हमारी वो कार्टिलेज की भी बनी हुई है, कान कार्टिलेज की बनी हुई है, आराम से फ्लेक्सिबल है, प्लायबल है, आराम से मुड़ सकता है। लेकिन जो हमारी हड्डियां हैं वो नॉन प्लायबल हैं, हड्डियां मुड़ नहीं सकती, हड्डियां नॉन प्लायबल हैं। कार्टिलेज हमारा सॉलिड है, प्लायबल है, कॉम्प्रेशन को झेल पाएगा, दबाव को झेल पाएगा। ये जो टिश्यू के सेल्स हैं इन्हें कॉन्ड्रोसाइट्स कहते हैं। ये छोटे-छोटे कैविटीज में होते हैं प्रेजेंट, है ना, ऐसे ऐसे कैविटीज होती हैं, यहाँ पे कॉन्ड्रोसाइट्स ऐसे ऐसे प्रेजेंट होते हैं। ज्यादातर जो कार्टिलेज किसी वर्टिब्रेट्स में है, देखो क्या होता है, जब कोई बच्चा पैदा होता है तो उसमें 306 हड्डियां होती हैं, है ना। तो पहले कार्टिलेज की संख्या बहुत ज्यादा होती है, फिर वो किससे रिप्लेस हो जाती है भाई? बोन से रिप्लेस हो जाती है। किसमें? एडल्ट्स में। कहां कहां है कार्टिलेज? हमारा जो नाक का टिप है, नाक का टिप में क्या है? कार्टिलेज। जो आउटर ईयर जो ज्वाइंट्स हैं वहां पे कार्टिलेज, पिन्ना के बारे में बोला जा रहा है। जितने भी वर्टेब्रल कॉलम के एडजेसेंट बोन्स हैं वहां पे भी तुम देखते हो कि कार्टिलेजिनियस ज्वाइंट प्रेजेंट है, वहां पे भी कार्टिलेज है। लिम्स में और एडल्ट्स के हैंड्स में भी कहीं ना कहीं कार्टिलेज प्रेजेंट होता है। तो ओवरऑल लोकेशन हमसे पूछा जाता है कहां कहां क्या प्रेजेंट है, और बाकी सेल्स के नाम याद रखेंगे, और बाकी तीन फीचर, सॉलिड, प्लायबल और कॉम्प्रेशन को झेल पाएगा। जो हड्डियां होती हैं वो हार्ड होती हैं, ये सॉलिड है, ये भी सॉलिड होता है, ये प्लायबल है, ये नॉन प्लायबल होता है। और यहां पे ज्यादातर कैल्शियम सॉल्ट्स, क्योंकि हमारी हड्डियां कैल्शियम की ही बनी होती हैं, कोलेजन फाइबर वगैरह जो होता है वो हमारे हड्डियों को स्ट्रेंथ देने का काम करता है।
It is the main tissue that provides structural framework to the body. मैं अभी ऐसे खड़ा हूं तो इसमें सबसे ज्यादा जो कंट्रीब्यूशन है वो मेरी हड्डियों का है। मेरी हड्डियों ने ही तो मेरे ढांचा को तैयार किया है, फ्रेमवर्क को। बोन्स के कई सारे काम हैं, सपोर्ट भी देता है काफी सारे ऑर्गन्स को, जितने भी सॉफ्ट टिश्यूज हैं, जितने भी, जैसे मानकर चलो कि ये नहीं होता, अगर बीच में मेरा स्टर्नम है और ये मेरा वर्टिब्रल, ये मेरा रिब्स है, रिब केज है, अगर ये नहीं होता तो आराम से चोट पहुंच सकती थी ना लंग्स को, दिल को, सबको आराम से चोट पहुंच सकती थी। Protect soft tissues and organs. जो बोन सेल्स हैं उन्हें ऑस्टियोसाइट्स कहते हैं, इसलिए बोन की स्टडी को ऑस्टियोलॉजी कहते हैं। कार्टिलेज सेल्स थी तो कॉन्ड्रोसाइट्स कह रहे थे। ये भी लैकुना में प्रेजेंट होती हैं, इस तरह से यहां पे भी बोन सेल्स ऐसे ऐसे प्रेजेंट होते हैं। लिम्ब बोन्स, एक हमारा आगे का जो बोन है ये फोर लिम्स होता है, पैरों के जो हैं वो हाइंड लिम्स होते हैं। जो लिम्ब बोन्स हैं, जैसे लेग के हमारे लॉन्ग बोन्स हो गए, ये वेट बियरिंग फंक्शन, पूरे बॉडी का वजन जो है वो नीचे वाले पैर पे तो जा रहा है ना, तो कहीं ना कहीं जो लोग मोटे होते हैं काफी, उनके पैरों में, जोड़ों में काफी ज्यादा दर्द होती है ड्यू टू ड्यू टू क्योंकि बॉडी का जो वेट है वो काफी ज्यादा हो रहा है, तो ये बात है। हमारे जो बोन है स्केलेटल मसल से भी कांटेक्ट इनका रहता है, उसी से अटैच्ड होते हैं। जैसे तुम्हारे बाइसेप्स, तुम्हारे ट्राइसेप्स वगैरह जो भी हैं, तो ये किससे अटैच्ड हैं? यहाँ पे जो स्केलेटल मसल्स हैं वो बोन से ही तो अटैच्ड हैं with the help of tendon. ये तो सब लोग जानते होंगे, इसी वजह से मूवमेंट भी हमारी हो रही है। बोन मैरो, हमारे the bone marrow in some bones is the site of production of blood cells. पूछा जाए आरबीसी, डब्ल्यूबीसी वगैरह कहां बनती हैं, तो बोन मैरो में बनती है। कह दूं यही वो जगह है जहां पे इरिथ्रोपोएसिस चलता है, यही वो जगह है जहां इरिथ्रोपोएसिस चलता है, मतलब नए नए ब्लड सेल्स यहीं पे बनते हैं। ब्लड क्या है? ब्लड एक फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू है जिसमें प्लाज्मा है, जिसमें आरबीसी है, डब्ल्यूबीसी है, प्लेटलेट्स वगैरह हैं इसमें। यही वो फ्लूइड है जिसके थ्रू बहुत सारे सबस्टांस सेल के पास जा रहे हैं, सेल से आ रहे हैं। इन सारी बातों को 17 और 18 नंबर चैप्टर में करते हैं। ये जितने भी हैं सब कोलेजन फाइबर्स हैं, बीच में तुम कार्टिलेज के सेल देख रहे हो, ऐसे यहां पे बोन की बात की गई है, देखें जरा सा। और यहां पे ब्लड सेल्स की बात, आरबीसी, प्लेटलेट्स और डब्ल्यूबीसी की बात की गई है। क्वेश्चन देखते हैं कितने लोग कर पा रहे हैं। हम्म, कौन किसका डायग्राम है, उसका काम क्या है, ये चीज आना चाहिए। क्या आंसर तुम्हारा बी आ रहा है? बी आ रहा है तो बिल्कुल सही हो। देखो कैसे, ये हड्डी का डायग्राम है और यहां पे ब्लड सेल्स का फॉर्मेशन होता है। ये जो है कार्टिलेज का डायग्राम है और ये रेसिस्ट कॉम्प्रेशन, कॉम्प्रेशन को झेल पाएगा ये। ये ब्लड सेल्स हैं, इनसे सब्सटेंस का ट्रांसपोर्ट चलता है। कार्टिलेज इज प्रेजेंट, कहां है कार्टिलेज प्रेजेंट? कार्टिलेज कहां प्रेजेंट है? आंसर सी आना चाहिए। कार्टिलेज प्रेजेंट है कहां? In the tip of nose and middle ear joints नहीं होगा, यहां पे होना चाहिए था आउटर ईयर जॉइंट्स। और बाकी ये दोनों चीजें सही हैं। कई बच्चे इसमें आंसर ए लगा देते हैं जो कि गलत है पूरी तरीके से। मिडिल ईयर जॉइंट्स नहीं होना चाहिए, आउटर ईयर जॉइंट्स होना चाहिए। B N C, B N C यहां पे आंसर आएगा। समझ गई बात? नेक्स्ट बात मसल टिश्यू की, इसके बाद न्यूरल टिश्यू की बात चलेगी। मसल टिश्यू क्या है? मसल्स की स्टडी को मायोलॉजी कहते हैं। मसल्स हमारे बॉडी का 40 से 50% हिस्सा होता है। तुम्हारे बॉडी के मसल्स में, मेरे बॉडी के मसल्स में टोटल 639, टोटल 639 मसल्स प्रेजेंट होते हैं। जैसे हड्डियां 206 हैं, वैसी मसल्स 639 होते हैं। मसल की बात करें तो वो बहुत सारे छोटे-छोटे फाइबर्स की बनी है जिसे मायोफाइब्रिल्स कहते हैं। ऐसे ऐसे छोटे-छोटे फाइबर्स होते हैं और ये कॉम्पैक्टली पैक्ड होते हैं। इनके बारे में वैसे डिटेल डिस्कशन तो हम लोकोमोशन एंड मूवमेंट में करेंगे डायग्राम्स के थ्रू। अभी यहां ऐसे ही देख रहे हैं हम। जितने भी मसल होते हैं वो लंबे लंबे सिलिंड्रिकल फाइबर से बने हुए होते हैं, सब ऐसे ही अरेंज्ड होते हैं पैरेलली। ये जितने भी फाइबर्स हैं सब मायोफाइब्रिल्स कहे जाते हैं। मसल्स के फाइबर्स हैं, क्या इनमें कॉन्ट्रैक्शन होगा? रिलैक्सेशन भी होता है। तो कॉन्ट्रैक्शन भी होगा, रिलैक्सेशन भी होगा। मसल्स में कॉन्ट्रैक्टिलिटी की भी प्रॉपर्टी होती है और रिलैक्स भी आराम से कर सकता है। बिल्कुल एक कोऑर्डिनेटेड फैशन में काम चल रहा होता है। अब एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग हमारे जो मसल्स हैं वो आराम से चेंज कर जाते हैं और हमारे बॉडी के वेरियस पोजीशन को एक देते हैं, कैसे मेंटेन करना है, ये सब सारी चीजें। बॉडी के मूवमेंट में भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। मसल्स के कितने टाइप्स होते हैं? मसल्स के तीन टाइप्स होते हैं। मसल्स के कौन से तीन टाइप हैं? स्केलेटल, स्मूथ और कार्डियक मसल्स होता है। डायरेक्ट यहां से कैसे क्वेश्चन आएंगे? वॉलेंट्री कौन, इनवॉलेंट्री कौन, लोकेशन कौन, इंटरकैलेटेड डिस्क होता कहां है, ये सब क्वेश्चंस यहां से बनते हैं।
स्केलेटल मसल। स्केलेटल मसल है मतलब एक टाइप का मसल है, तो किससे जुड़ा रहेगा? स्केलेटल बोन्स के साथ जुड़ा रहेगा, हमारी हड्डियों के साथ जुड़ा रहेगा। जैसे हमारे बॉडी की जो बाइसेप्स है, यहां पे भी स्केलेटल मसल्स है, हमारा टंग है, वहां पे भी स्केलेटल मसल्स है। अब देखो जरा यहां पे, यहां पे बात की जाती है स्ट्रिएटेड, इसका मतलब क्या होता है? ऐसे ऐसे जब dark band light band present होती है ना, इसी को स्ट्रिएशंस बोला जाता है। थोड़ी देर में डायग्राम में देखेंगे हम। सब पैरेलली अरेंज्ड होते हैं यहाँ पे, और एक यहाँ पे फैशिया होता है। हम्म, इस sheath of tough connective tissue जो होता है इसको फैशिया कहते हैं। यहाँ पे आगे पढ़ेंगे हम लोग, आगे मसल्स जब पढ़ेंगे ना तो वहां पढ़ेंगे कि sheath of tough connective tissue जो होता है, जिसके अंदर बहुत सारे फाइबर्स पैक्ड होते हैं, उन्हें हम फैशिया का नाम देते हैं। यही डायग्राम लेबलिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सुने जरा सा, कितने टाइप के मसल्स दिखाए गए हैं? टोटल तीन टाइप के मसल्स हैं। पहला स्केलेटल, दूसरा स्मूथ, और तीसरा इसको बोला जाता है कार्डियक मसल। स्मूथ मसल का एक और नाम होता है विसरल मसल कहते हैं इसे। स्मूथ मसल को विसरल मसल कहते हैं। थोड़ा सा दिमाग लगाएं तो पता चलेगा, अच्छा यही है वो स्ट्रिएशंस, या इसी को एनसीईआरटी स्ट्रिप कहती है। यही है वो स्ट्रिएशन, देख सकते हो तुम इसमें, और इसमें भी स्ट्रिएशंस है। कहने का मतलब इसमें नहीं है, तो इसलिए तो स्मूथ है ये, क्योंकि स्ट्रिएशंस मिल ही नहीं रही है, तो क्या है ये? स्मूथ है ये। सिंपल सी बात याद रखना है, ठीक है। और ये भी बोल सकते हैं ना, ये अनब्रांच्ड है, किसी से ब्रांचिंग नहीं होती, और ऐसे एंड को टैपर्ड एंड कहा जाता है, टैपर्ड एंड कहा जाता है, या हम इसे ही फ्यूजीफॉर्म बोलते हैं, या इसे ही हम फ्यूजीफॉर्म का नाम भी बोलते हैं। तो टैपर्ड एंड और फ्यूजीफॉर्म होता है, ठीक है, सिंपल सी बात है। चलते हैं आगे। स्मूथ मसल्स की बात होगी तो स्मूथ मसल्स में स्ट्रिएशंस नहीं होता है, ये अभी दिखाया था मैंने तुम्हें, फ्यूजीफॉर्म होता है, मतलब टैपरिंग मिलेगी एंड पे ऐसे, है ना, ऐसे मिलेगा एंड पे टैपरिंग। सेल जंक्शंस वगैरह सब कुछ होते हैं यहाँ पे। कहाँ होते हैं ये? हमारे ब्लड वेसल्स में स्मूथ मसल है, स्टमक में और इंटेस्टाइन में स्मूथ मसल्स होती है। स्मूथ मसल क्या है? इनवॉलेंट्री, हमारा इस पे कोई कंट्रोल नहीं चलेगा। स्केलेटल पे हमारा कंट्रोल चलेगा, लेकिन ये दोनों पे हमारा कंट्रोल नहीं चलेगा। याद रखना, ये भी इनवॉलेंट्री, ये भी इनवॉलेंट्री, और ये जो चलेगा वो क्या चलेगा? वॉलेंट्री चलेगा। वॉलेंट्री वो है जिसका हम पे कंट्रोल है, इनवॉलेंट्री, इन मतलब अंदर, अंदर में है, हमारा कोई कंट्रोल नहीं होता इन पे। तो ये कहां है? हमारे ब्लड वेसल्स में, हमारे स्टमक में, हमारे इंटेस्टाइन में स्मूथ मसल्स होते हैं, और कार्डियक मसल्स तो हमारे दिल में है।
तो बोला जा रहा है स्मूथ मसल्स को we usually are not able to make it contract merely by thinking about it as we can do with skeletal muscles के साथ कर सकते हैं। स्केलेटल मसल्स वॉलेंट्री हैं। Cardiac muscle only in the heart, और भी हमारे बॉडी के किसी ऑर्गन में प्रेजेंट नहीं होता। ये कॉन्ट्रेक्टाइल टिश्यू है क्योंकि जब से पहले महीने में ही इस दिल का फॉर्मेशन हो गया और लगातार कॉन्ट्रैक्शन होता चला जा रहा है। सेल जंक्शंस वगैरह सब कुछ है इसमें, कार्डियक मसल सेल्स होते हैं। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज इंटरकैलेटेड डिस्क, इसमें डिस्क प्रेजेंट होता है, कुछ फ्यूजन होती है जहां पे कोई सिग्नल रिसीव किया जाता है। कई जगह पे यहाँ पे तुम्हें मिलेगा जंक्शन वगैरह, तो ये सब सब इंटरकैलेटेड डिस्क के हिस्से में आती है। और तुम जानते हो ना ये सब चीजें, इसके अंदर ऐसे नोड होता है, एवी नोड होता है, परकिंजे फाइबर होता है, सारी चीजें आराम से सिग्नल को एक जगह से दूसरे जगह पे भेजने का काम करती हैं। क्वेश्चन ऐसे पूछे जाते हैं। हम्म, आंसर डी आना चाहिए क्योंकि हम इसे मायोफाइब्रिल्स भी बुलाएंगे, मायोफिलामेंट्स भी बुलाएंगे। देखें जरा, मायोफाइब्रिल्स बोल रहे हैं हम, इन्हीं को मायोफिलामेंट्स भी बुलाएंगे, दोनों चीजें एक ही होती हैं। Based on their location muscles को कितने पार्ट में क्लासिफाई किया गया? मसल्स को तीन टाइप में क्लासिफाई किया गया है। आंसर बी जाना चाहिए, स्केलेटल, विसरल और कार्डियक। अब एक बात सुनो, ये भी चीज सही है, स्केलेटल, स्मूथ और कार्डियक। अब ये भी चीज सही है, वॉलेंट्री, इनवॉलेंट्री और कार्डियक। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा आंसर डी हो सकता है ना, इसके अकॉर्डिंग हमारा आंसर डी हो सकता है। ऐसे भी चीजें पूछी जा सकती हैं। तो ज्यादा जो अप्रोप्रिएट आंसर है वो है हमारा डी, क्योंकि अगर बी हो सकता है, अगर बी हो सकता है तो ए तो और अच्छे से होना चाहिए, ठीक है, ए और बी दोनों सही हैं हमारे, समझ गए? तो बस ये चीज याद रखना। ओके नेक्स्ट, ये क्वेश्चन करो भाई, डायग्राम पहचाने, डायग्राम पहचाने, डायग्राम।
आंसर तुम्हारा आ रहा होगा। स्ट्रिएशंस देखो किसमें है किसमें नहीं है, जिसमें नहीं है वो अनस्ट्रेटेड है, तो साफ दिख गया होगा कि ये अनस्ट्रेटेड है। कहाँ है चीज, तो ब्लड वेसल्स में है। सी टू के आ गया आंसर, सी आना चाहिए सबका, सी आना चाहिए। ए थ्री एल ये भी चीज कर सकते हैं, ठीक है। डायग्राम बस पहचान में आना चाहिए कौन क्या है। Next, fill in the blanks. तो बड़ी सिंपल सी बात है, जो स्केलेटल बोन के साथ अटैच्ड है उसे क्या बोलोगे? चलो मैं आंसर दिखाता हूं, तुमने कर लिया होगा, तुमने कर लिया होगा कि आंसर क्या आ रहा है। आंसर सी आना चाहिए तुम्हारा। क्यों भाई? क्योंकि यहां पर स्केलेटल बोन के साथ जो जुड़ा हुआ है वो स्केलेटल मसल है। फुसीफॉर्म स्मूथ मसल होता है, इंटरनल ऑर्गन में भी स्मूथ मसल होता है, और कि इंटरकैलेटेड डिस्क तो कार्डियक मसल में होता है। आखिरी टॉपिक है एनिमल टिश्यू का, ये हमारा न्यूरल टिश्यू, और इसके बाद चलेंगे हम लोग कॉकरोच पे चलेंगे। देखें जरा सा, न्यूरल टिश्यू, न्यूरल टिश्यू का हमारे बॉडी पे बहुत बड़ा कमांड होता है, क्योंकि न्यूरॉन्स ही तो हैं ये, न्यूरॉन्स ही तो हैं ये मेनली। न्यूरल टिश्यू में सिर्फ न्यूरॉन्स नहीं होते, साथ में न्यूरोग्लिया भी होता है। न्यूरॉन्स ये न्यूरल सिस्टम का स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट होता है। एक्साइटेबल सेल्स हैं, आराम से इंफॉर्मेशन को पहुंचाने का काम करेंगे। अब बात आती है न्यूरॉन्स को प्रोटेक्शन देने वाला भी तो कोई होना चाहिए। तुमसे पूछा जाएगा न्यूरॉन्स को प्रोटेक्शन और सपोर्ट देने का काम कौन करता है, तो न्यूरॉन्स को प्रोटेक्शन और सपोर्ट देने का काम कौन करेगा? तो याद रखना न्यूरोग्लिया करता है। न्यूरोग्लियल सेल्स जो होते हैं, इसी में श्वान सेल वगैरह की बात आती है, तो ये प्रोटेक्शन देने का काम करते हैं। Neuroglia make up more than one half, more than, ध्यान देना, neural tissue in our body. इसका मतलब क्या मैं कह दूं कि जो न्यूरल टिश्यू होता है इसके दो पार्ट होंगे, एक तो पार्ट न्यूरॉन्स हो जाएगा और एक पार्ट तुम्हारा न्यूरोग्लियल सेल्स हो जाएगी, न्यूरोग्लियल सेल्स हो जाएगी। अगर बात न्यूरॉन्स की चल रही है तो ये 50% से कम होंगे और ये 50% से ज्यादा होंगे। कितने बच्चों को ये बात समझ में आ गई? क्योंकि देखो ना, बात चल रही है न्यूरोग्लिया के बारे में, वॉल्यूम अगर देखें तो मोर देन वन हाफ, आधे से ज्यादा कौन है? न्यूरोग्लिया है। तो ये चीज याद रखना। न्यूरॉन्स में स्टिमुलेशन होता है, इलेक्ट्रिकल डिस्टर्बेंस इसी में पास होती है और ऐसी प्लाज्मा मेम्ब्रेन से इंफॉर्मेशन आगे की तरफ पहुंचता चला जाता है। देख सकते हैं डायग्राम, ये यहां पे जो पाइप है इसे एक्सॉन कहें, डायग्राम थोड़ा धुंधला है, इस पार्ट को एक्सॉन कहेंगे। ये जो पूरी पार्ट है इसे सेल बॉडी कहा जाएगा। ये जो गोल जैसा पूरा सेल बॉडी है, इसमें न्यूक्लियस वगैरह भी अच्छे से दिखेगा, यहाँ पे न्यूक्लियस वगैरह। और जो यहाँ पे ये निकला हुआ है फाइबर्स, ऐसे ये डेंड्राइट्स कहा जाता है, ये तो तुम जानते ही होगे। और बाकी जो अगल बगल में जितने भी सेल्स मिल रहे हैं जो सपोर्ट वगैरह देने का काम कर रहे हैं, ये सारे के सारे न्यूरोग्लिया हैं। तो ज्यादा अमाउंट में हमेशा कौन रहेगा? न्यूरोग्लिया। और कितने से ज्यादा? तो याद रखेंगे more than one half the volume. ऐसे ही न्यूरॉन्स की जो एंड होती है, वैसे ही इंफॉर्मेशन एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन्स तक पहुंचता चला जाता है, कहीं रुकता है कहीं जाता है, इस तरह से इंफॉर्मेशन। इसके बारे में बात करेंगे हम लोग न्यूरॉन्स में। इसके बारे में जब हम लोग पढ़ेंगे ना न्यूरॉन के बारे में डिटेल, वहां पे बात करेंगे। और ये जो था मसल्स, वो muscular tissue locomotion and movement में बात होगी। क्वेश्चन आंसर डी आ रहा होगा क्योंकि जस्ट अभी हमने बात की न्यूरल टिश्यू के बारे में। Next, neuroglial cells make up more than, neuroglial cells make up more than, कितना make up more than? Answer C आना चाहिए। पहली बात वन थर्ड नहीं हो सकता, वन थर्ड नहीं हो सकता, वन हाफ वन हाफ हो सकता है, ठीक है। अब आगे चलो, वन हाफ की बात चली है, सपोर्ट द न्यूरॉन्स, दोनों चीज एक हो गया क्या? दोनों चीज एक ही लग रहा है। One half of the volume of neural tissue in our body form, अच्छा प्रोटेक्शन का भी यहां पे काम देगा, तो इसलिए आंसर यहां पे क्या जा रहा है? सी जा रहा है। प्रोटेक्शन भी है यहां पे, प्रोटेक्शन के साथ सपोर्ट भी है, तो इसलिए हमारा आंसर क्या जाएगा इसमें? तुम्हारा सी जाएगा। तो ध्यान देना, छोटी छोटी वर्ड्स जो होती हैं वो मिस्टेक करवा देती हैं, ठीक है। वहां पे फॉर्म की बात होगी, वो चीज गलत है क्योंकि न्यूरोग्लिया कभी न्यूरॉन्स बनाते नहीं है। क्वेश्चन आंसर आ रहा होगा न्यूरॉन्स, क्योंकि न्यूरॉन्स को ही स्टिमुलेशन मिलेगा तो इलेक्ट्रिकल डिस्टर्बेंस क्रिएट होगा। एक छोटा सा टॉपिक है, इसमें बस एक लाइन ये इंपॉर्टेंट हाईलाइट करें, इसमें बस एक लाइन हाईलाइट करें ये।
बेसिक टिश्यू जो होती है उसी में ये लाइन बताई गई है। हमारे जो ऑर्गन होते हैं वो एक से ज्यादा टिश्यू के बने होते हैं। जैसे एग्जांपल के तौर पे हमारा जो दिल है उसमें चारों तरह के टिश्यू मौजूद होते हैं, एपिथेलियल, कनेक्टिव, मस्कुलर और न्यूरल होता है मौजूद। जैसे एक तरह इस तरह से क्वेश्चन बनती है, ह्यूमन हार्ट कंसिस्ट ऑफ, तो ह्यूमन हार्ट की बात होगी तो चार तरह के टिश्यू होते हैं, तो आंसर हमारा डी चला जाएगा, क्योंकि A B epithelial, connective, muscular और neural, answer D, both and B done है, आंसर डी। अब ये बात किसकी चलेगी? कॉकरोच। एक पोर्शन तो कंप्लीट हो गया हमारा, अगला पोर्शन ये है, ठीक है। ये भी बहुत ही सिंपल सा चीज है, ठीक है। कॉकरोच के बारे में अगर बात करें तो कॉकरोच में जो एनसीईआरटी में है वो टोटल पांच पेजेस हैं, ठीक है। इस पे जो बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं ना वही एग्जाम में पूछी जाती हैं हर बार, है ना। तो ये कॉकरोच की बात करते हैं। आज कोई ब्रेक वगैरह नहीं मिलेगा क्योंकि एक घंटे में कॉकरोच हमारी कंप्लीट हो जाएगी आराम से, कई क्वेश्चंस करने के बावजूद, ठीक है। ध्यान देना जरा सा, कॉकरोच के मॉर्फोलॉजी पे नजर डालें। जो कॉमन अडल्ट कॉकरोच मिलता है इसका साइंटिफिक नेम याद रखेंगे। साइंटिफिक नेम क्या है? पेरी प्लेनेटा अमेरिकाना। नाम क्या है भाई? पेरी प्लेनेटा अमेरिकाना। अर्थवर्म हमारे सिलेबस में नहीं है, डायरेक्ट हम आ चुके हैं कॉकरोच पे। ना अर्थवर्म है सिलेबस में, ना हमारे सिलेबस में फ्रॉग है, ठीक है। ऑर्गन एंड ऑर्गन सिस्टम में बस वो एक लाइन इंपॉर्टेंट थी कि our heart consist of all the types of the tissues, epithelial, connective, muscular और न्यूरल, ठीक है। हम्म, आगे चलें भाई। कई लोग बोल रहे हैं पैराग्राफ मिसिंग, अरे पैराग्राफ मिसिंग नहीं है, नहीं है अर्थवर्म हमारे सिलेबस में, नहीं है फ्रॉग हमारे सिलेबस में, सिर्फ कॉकरोच है अब बचा बस। कॉमन स्पीसीज जो है वो है पेरी प्लेनेटा अमेरिकाना। लेंथ इसकी याद रखेंगे, विंग्स के साथ ये लेंथ बताई गई है। मेल्स में क्यों बोला गया कि थोड़ा लंबा होगा? बात इसलिए बोली गई क्योंकि मेल्स में प्रेजेंट होता है एनल स्टाइल। पूछा जाए कभी मेल और फीमेल को पहचानने के लिए क्या चीज डिफरेंशिएटिंग फैक्टर है, जल्दी से बताओ। मेल और फीमेल को पहचानने के लिए बस एक ही डिफरेंशिएटिंग फैक्टर है जिसका नाम है, जिसका नाम क्या है, जल्दी से बताओ भाई। अच्छा एक पैराग्राफ मिसिंग है क्या? अच्छा एक पैराग्राफ मिस हो गई, एक पैराग्राफ मिस हो गई, एक सेकंड रुकना बस, एक सेकंड, एक सेकंड में मैं आया, एक सेकंड में आया, मैं बुक लेकर एक पैराग्राफ हो जाएगा।
हाँ भाई, एक पैराग्राफ छूट गया है, चलो मैं उस पैराग्राफ को बुक से ही पढ़ देता हूँ, उसमें कुछ है नहीं वैसे खास, ठीक है। चलो आ, जरा सा निकालना वो पैराग्राफ तो आ ही चुके होंगे। Page number 111, page number triple one, page number triple one, page number triple one, यही पेज है ना, इसी पेज की पहली पैराग्राफ जो कॉकरोच की है उस पे चलेंगे, ठीक है। कॉकरोचेज आर, बस एक पैराग्राफ उससे बतानी है, बाकी सब इसी से डील होगा आगे। क्या है बात वो सुने। कॉकरोचेज आर ब्राउन और ब्लैक बॉडीड एनिमल्स, ठीक है भाई, ब्राउन और ब्लैक बॉडीड एनिमल्स होते हैं, कोई दिक्कत? ब्राउन और ब्लैक बॉडीड एनिमल्स होते हैं कॉकरोच, ठीक है। That are included in class Insecta. पूछा जाएगा कॉकरोच कौन से class से बिलोंग करती है, तो class इंसेक्टा से। फाइलम कौन सी, तो फाइलम आर्थ्रोपोडा से। इनके कलर अलग-अलग तरीके के ट्रॉपिकल रीजन से देखे गए हैं। इनके कलर ब्राइट येलो, रेड और ग्रीन कलर के भी देखने को मिलते हैं। इनकी साइज की रेंज याद रखेंगे, वन बाई फोर इंच से लेकर 3 इंच तक का होता है। 0.6 से लेकर 7.6 तक का इसका इंच होता है। एंटीना वगैरह होता है जो सेंसरी रिसेप्टर होंगे इनके पास, लेग होगा, और बाकी इनका जो बॉडी होता है ना ऊपर से फ्लैट होता है, जो हेड को छुपाए हुए रहता है। कंसील्स हेड कहने का मतलब छिपाए हुए रहेगा। नॉक्टर्नल है मतलब रातों में चलेगा। ओमनीवोरस है मतलब सब कुछ खाएगा, और बाकी ऐसे जगहों पे रहेगा जहाँ नमी है। आज ह्यूमन के घरों में भी रहता है और बहुत सारी बीमारियों का वेक्टर बन चुका है। वेक्टर वो होते हैं जो जरूरत से ज्यादा बीमारियों को फैलाते हैं, उन्हें हम वेक्टर कहते हैं। और पेस्ट वो होता है जो किसी चीज को कॉन्टामिनेट कर देता है, तो उसे हम पेस्ट कहते हैं। ठीक है, सिंपल सा वो पैराग्राफ था। काम की चीज, कॉकरोच में क्या चीज है जो मेल और फीमेल को डिफरेंशिएट करती है? तो कॉकरोच में एनल स्टाइल है जो मेल में होता है, फीमेल में नहीं होता है। कॉकरोच की बॉडी सेगमेंटेड है, सेगमेंटेशन मिलती है इसमें, और कोई भी आर्थ्रोपोडा है उसे तीन पार्ट में डिफरेंशिएट आराम से कर सकते हैं, हेड में, थोरैक्स में और एब्डोमेन में कर सकते हैं। ठीक है, हेड में, थोरैक्स में और एब्डोमेन में डिफरेंशिएट करते हैं। पूरी बॉडी जो होती है किस चीज से कवर्ड होती है? काइटिनियस एक्सोस्केलेटन से। जो स्केलेटन बाहर से हो वो एक्सोस्केलेटन है, जो स्केलेटन अंदर से हो वो इंडोस्केलेटन है। सिंपल सी बात याद रखनी है, काइटिन की बनी हुई एक्सोस्केलेटन होती है। और याद रखने वाली चीज, जैसे एक सेगमेंट है, समझो कि एक डब्बा है इनके पास, एक डब्बा है, यही सेगमेंट है, तो बताओ जैसे मान के चलो एक कॉकरोच है, देखो देखो, देखना जरा अच्छे से, ये कॉकरोच है। कॉकरोच का ऊपर वाला डॉर्सल, नीचे वाला वेंट्रल, साइड वाला लैटरल, तीन बातें याद रहेगी। कॉकरोच का एक, जैसे मान कर चलो ये है ना, कॉकरोच का बॉडी है, तो ये एक सेगमेंट, दो सेगमेंट, तीन सेगमेंट, चार सेगमेंट, पांच, छह, ऐसे ऐसे है। तो यही बता रहा हूं तुम्हें, ऊपर वाले को क्या बोलते हैं? डॉर्सल। नीचे वाले को क्या बोला जाएगा? जो जमीन से टच हो रहा है वो होगा वहां पे वेंट्रल, और जो साइड में चीज होगी वो चीज क्या होगी? लैटरल। जो कॉकरोच का डॉर्सल साइड में जो एक्सोस्केलेटन होगा उसे हम टर्गाइट कहते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट। जो वेंट्रल होगा उसे स्टर्नाइट कहते हैं, और जो लैटरल होगा उसे हम प्लूराइट कहते हैं। समझ में आ रही है बात, क्या बोला जाएगा? और तीनों को मिला दो तो स्क्लेराइट्स बोला जाएगा। तीनों आपस में एक मेम्ब्रेन से जुड़े हुए होते हैं जिनको आर्टिकुलर मेम्ब्रेन या आर्थ्रोडियल मेम्ब्रेन कहा जाता है। नीट में क्वेश्चन आया हुआ है। कॉकरोच की जो बॉडी प्लेट्स होती हैं उनमें तीन तरह की चीजें होती हैं। ऊपर में जो होगा वो हो जाएगा डॉर्सल, नीचे में जो है वेंट्रल, साइड में लैटरल। सबके नाम इसमें याद रखने होते हैं। तीनों को मिलाकर स्क्लेराइट्स कहते हैं। डॉर्सल साइड में tergite, ventral sternite, lateral pleurite, ये चीज याद रखनी है, ठीक है। ये जितने भी टर्गाइट, स्टर्नाइट, प्लूराइट हैं आपस में सब जुड़े होते हैं। कौन से मेम्ब्रेन से? आर्टिकुलर मेम्ब्रेन या आर्थ्रोडियल मेम्ब्रेन से जुड़े होते हैं। आर्थ्रोपोडा में है तो आर्थ्रोडियल मेम्ब्रेन बोला गया है। ये कैसी होती हैं? मेम्ब्रेन पतली होती हैं और फ्लेक्सिबल होती हैं। इस पेज में तो कोई दिक्कत होगा नहीं, डायग्राम पे फोकस करें जरा। हम्म भाई मोहित यादव को बताएं, मोहित यादव पूछ रहे हैं कौन से राइटर की बुक है ये? हम्म कौन से राइटर की बुक है भाई? ऐसे पूछोगे मतलब तुम लास्ट टाइम पे। इधर देखें, नजर डालें भाई, इधर देखें। ये प्रोनोटम कुछ और नहीं बल्कि प्रोथोरैक्स है। प्रोनोटम कुछ और नहीं बल्कि प्रोथोरैक्स को ही प्रोनोटम कहा जाता है। प्रोथोरैक्स, मेजोथोरैक्स, मेटाथोरैक्स मिल रहा है। प्रोथोरैक्स से जो लेग निकली है प्रोथोरैसिक लेग है। मेटाथोरैक्स, मेजोथोरैक्स से जो निकली है वो मेजोथोरैसिक लेग है, और मेटाथोरैक्स से जो निकली है, ठीक है, वो मेटाथोरैसिक लेग है। सिंपल है। ये जो निकला है ये एंटीना है, फिलीफॉर्म एंटीना कहते हैं, थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर है ये। कंपाउंड आई में कितने ओमाटीडिया होंगे? याद रखने वाली बात है, 2000 ओमाटीडिया। आगे आएगा थोड़ी देर में।
बाकी यहाँ पे याद रखने वाली चीज है, ये टेगमिना कहते हैं इसे, जो डार्क वाला दिखाई दे रहा है इसे टेगमिना कहते हैं, और बाकी ये हाइंड विंग कहते हैं इसे। ये एब्डोमेन में टोटल 10 सेगमेंट होते हैं और बाकी नीचे में एनल सर्काई। अगर एग्जाम में पूछा जाए, और बाकी हेड तो देख ही रहे हो, अगर एग्जाम में पूछा जाए कि एनल सर्काई, एनल सर्की जो है मेल में है या फीमेल में है, जल्दी से बताओ। एनल सर्की मेल में है या फीमेल में है? ये दोनों में है। अगर एनल स्टाइल पूछे वो मेल में है, यही चीज इंपॉर्टेंट है। तो ये डायग्राम किसका हुआ जब एनल स्टाइल है ही नहीं, तो ये डायग्राम फीमेल कॉकरोच का है। ये डायग्राम फीमेल कॉकरोच का है। अगर मेल कॉकरोच होता तो यहां से एनल स्टाइल भी होती तो मेल कॉकरोच होता। इसे एनल स्टाइल कहते हैं, इसे एनल स्टाइल कहते हैं। एनल सर्काई मेल और फीमेल दोनों में होती है। लेबलिंग इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। मुझे बताओ क्या जो टेगमिना है पूरे बॉडी को कवर करने का काम आ रहा है क्या? हाँ। Question, in Periplaneta americana the wings extend beyond the tip of the abdomen. किसमें लास्ट तक टिप तक चला जाता है? तो हमने बात किया था लास्ट तक वो जाता है मेल्स में। लास्ट तक मेल्स में जाता है क्योंकि वहीं पे एनल स्टाइल होती है, उसको मिलाकर ही हमने टोटल लेंथ कहा था 34 से लेकर 53 mm लॉन्ग तक। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करें, मेल और फीमेल को डिफरेंशिएट करने के लिए एनल स्टाइल होना चाहिए बस। इसमें देखो तुम डॉर्सल को क्या बोलोगे, वेंट्रल को क्या बोलोगे, इन प्लेट्स को क्या कहते हैं और कौन सी थिन फ्लेक्सिबल मेम्ब्रेन से वो जुड़ी हुई होती हैं। आंसर आना चाहिए आंसर बी, आंसर बी आना चाहिए। ए स्क्लेराइट्स है, बी टर्गाइट, जैसे ए पूरे को स्क्लेराइट्स कहते हैं, डॉर्सल को टर्गाइट कहते हैं, वेंट्रल को स्टर्नाइट कहते हैं, और बाकी वो आर्टिकुलर मेम्ब्रेन या आर्थ्रोडियल मेम्ब्रेन से वो जुड़ा होता है। ठीक है, आगे सुने। हेड कैसे शेप का? ट्रायंगुलर शेप का। कितने डिग्री पे रोटेशन है? 90 डिग्री, मतलब राइट एंगल पे रोटेशन है। बॉडी एक्सिस ऐसे है तो आराम से रोटेट कर सकता है। हेड का फॉर्मेशन कैसे हुआ? पहले 6 सेगमेंट थे, 6 सेगमेंट के फ्यूजन हुए, उनसे हेड का फॉर्मेशन हुआ। हेड क्या सारे डायरेक्शन में मूव कर सकता है? बहुत अच्छी मोबिलिटी है, क्योंकि इनकी नेक क्या है? फ्लेक्सिबल गर्दन है, तो आराम से इधर उधर कहीं भी मूव कर सकता है। हेड में कैप्सूल होती है जिसमें आंखें होती हैं। कॉकरोच की आंखें बड़ी खास हैं, इन्हें कंपाउंड आईज कहा जाता है।
यहां पे थ्रेड लाइक एंटीना होती है जो ऊपर से निकलती है आंखों के पास से, उसको फिलीफॉर्म एंटीना कहते हैं। एंटीना का काम सेंसरी रिसेप्टर का होता है। जैसे हमारे सेंस ऑर्गन हैं, जैसे हमारा स्किन है, टच को पहचानता है, टेम्परेचर को पहचानता है, सेंस कर सकता है, ऐसे ही इनके पास जो एंटीना है, एनवायरनमेंट में क्या चल रहा है उसको मॉनिटर करने के लिए इनके पास क्या है, एंटीना है। इनके हेड के आगे का जो पोर्शन है वो माउथ वाला जो पार्ट होता है, कैसा टाइप है, ये चीज पूछी जाती है एग्जाम में। माउथ टाइप कैसा, biting and chewing type of mouth parts होगा, पहले काटो फिर चबाओ। माउथ में टोटल पांच चीजें होती हैं, क्या क्या? पहला लैब्रम, दूसरा लैबियम, तीसरा मैंडिबल और चौथा मैक्सिला, पांचवा हाइपोफैरिंक्स। कितनी चीजें हैं? पांच चीजें हैं। लैब्रम पूछा जाए कितना होगा, लैब्रम एक होता है, लैबियम एक होता है, मैक्सिला दो होता है, मैंडिबल भी दो होगा और हाइपोफैरिंक्स बस एक होगा। नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है, कौन एक कौन दो, बगल में लिखेंगे साइड में। पांच चीजें इनमें हमें देखने को मिली। पांच चीजें क्या हैं? लैब्रम, लैबियम, मैंडिबल, मैक्सिला, हाइपोफैरिंक्स। एक एक दो दो एक, ये चीज याद रखना है तुम्हें, ठीक है। किसके कितने नंबर हैं वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। लैब्रम अपर लिप को कहते हैं, लैबियम लोअर लिप को कहते हैं, हाइपोफैरिंक्स को टंग कहा जाता है। ये सब चीजें तुम्हें याद रखनी होंगी। चलो लिख लिए सब लोग, आगे बढ़े। चलो भाई अब आगे बढ़ते हैं। इसमें सब माउथ पार्ट के अंदर ये पांचों चीजें मौजूद होती हैं। नेक्स्ट, थोरैक्स को तीन पार्ट में डिफ्रेंशिएट किया जाता है। पहला प्रोथोरैक्स, फिर मेजोथोरैक्स, फिर मेटाथोरैक्स। ध्यान से सुनेंगे, थोरैक्स के तीन पार्ट होते हैं, हेड और थोरैक्स बीच में नेक से जुड़ा होता है। और याद करना प्रोनोटम को भी मैंने क्या बताया, प्रोनोटम को भी प्रोथोरैक्स कह सकते हैं, मीजोनोटम कह सकते हैं, मेटानोटम कह सकते हैं, सब एक ही चीज हुई यार, है ना, कुछ अलग नहीं है। टर्म बच्चे घबरा जाते हैं प्रोनोटम क्यों दे दिया, तो सिंपल है, ठीक है। हाँ, अब जो थोरेसिक सेगमेंट है उसमें क्या रहेगा, वॉकिंग लेग्स रहेंगे। तो बताओ ना, सिंपल सी बात हुई कि थोरैक्स को तीन पार्ट में डिफ्रेंशिएट किया गया। प्रोथोरैक्स से जो लेग निकलेगी प्रोथोरैसिक लेग, मेजोथोरैक्स से जो लेग निकलेगी मेजोथोरैसिक लेग, मेटाथोरैक्स से जो लेग निकलेगी मेटाथोरैसिक लेग। सिंपल सी बात है। हाँ भाई, अब आगे चलें।
Each thoracic segment bears a pair of walking legs. The first pair of wings कहां से अराइज होता है? मीजोथोरैक्स से, और सेकेंड पेयर मेटाथोरैक्स से। काम की बात सुने अब अच्छे से। थोरैक्स के कितने पेयर हुए? थोरैक्स के तीन पेयर हुए, प्रो, मीजो, मेटा। लेग्स के भी कितने पेयर हुए? तीन pair, prothoracic leg, mesothoracic leg और मेटाथोरेसिक लेग। लेकिन अगर विंग्स की बात आई, बस दो ही पेयर होते हैं, कहां कहां प्रेजेंट रहेंगे, तो ये याद रखने वाली बात है। जो फर्स्ट पेयर है वो मेजोथोरैक्स से, जो सेकेंड पेयर है वो मेटाथोरैक्स से। इसका मतलब ये हुआ प्रोथोरैक्स से नहीं निकलती विंग्स, याद रखना। विंग्स कितने पेयर होंगे? विंग्स होंगे दो पेयर। लेग्स कितने पेयर? लेग्स तीन पेयर। थोरैक्स कितने पेयर? थोरैक्स भी तीन पेयर। थोरैक्स भी कितने पेयर? थोरैक्स भी तीन पेयर होंगे। ठीक है, काम की चीज इतनी ही याद रखनी है हमें। फोर विंग्स को हम मेजोथोरैक्स कहते हैं, ठीक है, हाइंड विंग्स को हम मेटाथोरेसिक कहते हैं। फोर विंग्स जो मेजोथोरेसिक से निकली है, फोर विंग्स को नाम दिया जाता है टेगमिना, इंपॉर्टेंट है नाम। ये ओपेक होती हैं, आर पार चीजें नहीं दिख पाएंगी क्योंकि बहुत ही डार्क है, लेदरी होती है, जो हाइंड विंग्स को कवर करेगी जब वो रेस्ट में होगा। कौन? फोर विंग्स। देखो जरा सा, जो फोर विंग है ये, इसका नाम क्या है लिखेंगे यहीं पे, इसका नाम क्या है? ये फोर विंग्स है। क्या है ये? फोर विंग्स, तभी ये हाइंड विंग्स हुई। फोर विंग्स है एक और नाम क्या है? टेगमिना। अब देखो जब कॉकरोच रेस्ट में है तो क्या ये फोर विंग्स ने ही इसकी पूरी बॉडी को कवर किया है? ये बात याद रखनी है कि कौन कवर करेगा रेस्ट के टाइम पे। याद रखना रेस्ट के टाइम पे कौन कवर करेगा? ये फोर विंग्स कवर करने का काम करता है, या उसी को कह सकते हैं कि टेगमिना जो है वही कवर करने का काम करता है। Four wings called tegmina, opaque dark leathery and cover the hind wings when at rest. Hind wings उड़ने में मदद करता है, अगर हल्का सा कॉकरोच उड़ भी पाएगा तो कौन मदद करेगा? Hind wings. ये ट्रांसपेरेंट है, ये ओपेक होता है और मेम्ब्रेनस भी होता है, याद रहेगा। एब्डोमेन में कितने सेगमेंट्स होते हैं तो बोलेंगे टेन। पूछा जाए हेड कितने सेगमेंट के फ्यूजन से बना, बोलेंगे छह। चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, दोनों में कितने सेगमेंट होते हैं? दस। अब ये जो पैराग्राफ है इसमें पहले जो बहुत आसान चीज है उसको मैं सेपरेट कर दूं पहले। देखो मैंने कहा था थोड़ी देर पहले मेल में एनल स्टाइल होता है, जो पेयर में होता है, दो मैंने दिखाया भी था, बिल्कुल शॉर्ट होता है, थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होता है। और एनल सरकाई जो होता है ये दोनों में होता है। एनल सरकाई कौन से सेगमेंट पे? टेंथ सेगमेंट पे होता है, ठीक है। ज्वाइंटेड फिलामेंटस स्ट्रक्चर यहां पे होता है। तो मेल में एनल स्टाइल होता है और फीमेल की बात करेंगे तो फीमेल में क्या बात होगा जल्दी से बताओ। हाँ फीमेल में क्या होगा प्रेजेंट? फीमेल में प्रेजेंट होता है, मेल फीमेल दोनों में प्रेजेंट होता है एनल सर्काई। अब ध्यान से सुनेंगे, यहां पे दो पैराग्राफ को मैं इस एक पैराग्राफ को दो में तोड़ देता हूं, ठीक है। एक ये पैराग्राफ जो मेल के बारे में किया गया है और ये ऊपर का पैराग्राफ जो है ये फीमेल्स के बारे में किया गया है। यहां पे सारी चीजें रिप्रोडक्शन रिलेटेड पॉइंट दे रखी हैं, इसलिए ये लाइनें बच्चों को समझ में नहीं आती। ये लाइनें जब आगे रिप्रोडक्शन कर चुके होंगे हम तो उस समय लाइनें इजी लगेंगी हमें। तो ये रिप्रोडक्शन की लाइनें उठाकर यहां पे दे दी गई हैं। थोड़ा सा बस मैं तुम्हें आइडिया दे दूं जो हमें याद रखना है, आगे ये चीज आएगा। स्टर्नम से स्टर्नाइट वाली चीज याद आती है। वेंट्रल साइड पे स्टर्नाइट कहते थे, जब डॉर्सल को टर्गाइट कहते थे तो वेंट्रल को स्टर्नाइट कहते थे। तो जब नीचे के साइड से सेवेंथ नंबर पे जाएंगे, क्योंकि एब्डोमेन में तो टेन सेगमेंट है, जब सेवेंथ नंबर पे जाएंगे तो उसका शेप कैसा मिलेगा फीमेल में? बोट शेप का। जब सेवेंथ को, एट्थ को और नाइन्थ को, ये तीनों को देखेंगे तो वहां पे एक पाउच मिलता है जिसका नाम होता है ब्रूड या जेनिटल पाउच होता है, जिसका एंटीरियर पार्ट में तीन चीजें होती हैं, फीमेल गोनोपोर, स्पर्मेथिकल पोर और कोलेटरल ग्लैंड, जो कि ब्रांच स्ट्रक्चर होता है। मैं ये चीज दिखाऊंगा तुम्हें, लेकिन अभी बस तुम्हें बस याद कराना चाह रहा हूं क्या-क्या चीजें याद रखनी है इसमें, कि फीमेल में जो सेवेंथ स्टर्नम होता है वो बोट शेप्ड होता है। जब सेवेंथ, एट्थ और नाइन्थ स्टर्नम मिलती हैं तो एक जेनिटल पाउच बन जाता है या ब्रूड पाउच बन जाता है, जिसमें तीन चीजें होती हैं। उसके एंटीरियर पार्ट या पोस्टीरियर पार्ट, उसकी एंटीरियर पार्ट में तीन चीजें होती हैं। एक होता है फीमेल गोनोपोर, एक होता है स्पर्मेथिकल पोर जहां स्पर्म का स्टोरेज होगा, और तीसरी चीज जो होती है उसको बोलते हैं कोलेटरल ग्लैंड। बस इतनी बातें भी तुम याद रखो, आगे मैं डायग्राम में दिखाऊंगा। ये बात फीमेल की चली, फिर से रिकैप करूं, फीमेल में सेवेंथ स्टर्नम बोट शेप का होता है, सेवेंथ, एट्थ और नाइन्थ मिल जाते हैं तो वहां पे एक पाउच बनती है जिसको ब्रूड या जेनिटल पाउच कहते हैं। उसके एंटीरियर एंड पे तीन चीजें मिलती हैं, फीमेल गोनोपोर और स्पर्मेथिकल पोर और ये कोलेटरल ग्लैंड होगा, ठीक है। अब ऐसे ही जो चीज है ये चीज मेल में भी मिलता होगा। आओ देखो, मेल में जो जेनिटल पाउच और जेनिटल चैम्बर होता है ये कहां होता है? डॉर्सली बाई नाइन्थ, डॉर्सल मतलब टर्गाइट, ऊपर वाले पोर्शन की तरफ देखें तो नाइन्थ और टेंथ टर्गा में और नीचे की तरफ नाइन्थ स्टर्ना में, क्योंकि नीचे का जो टेंथ स्टर्ना होता है ना बहुत ही रिड्यूस्ड होता है, इसलिए नाइन्थ तक ही वो प्रेजेंट रहेगा। मतलब फीमेल में याद रखेंगे सेवन एट नाइन, मेल में याद रखेंगे नाइन टेन। बस ये चीज तुम्हें ध्यान रखनी है, ठीक है। फीमेल में हमने बात किया था सेवन एट नाइन्थ और वो भी स्टर्नम की बात की थी हमने।
ठीक है, और यहाँ पे बात टर्गम की चलेगी। यहाँ पे क्या-क्या चीजें होती हैं, वहाँ पे तीन चीजें मौजूद थी, यहाँ पे भी तीन चीजें मौजूद रहेंगी। यहाँ dorsal anus, ventral male genital pore और गोनेपोफाइसिस, जिसको आगे फैलोमेयर्स वगैरह कहेंगे। डायग्राम देखें, डायग्राम में कंपाउंड आई है जो कॉकरोच का विजन में काम में आता है। ये मैंडिबल है, मैक्सिला है, labrum upper lip, labium lower lip. ये ऑसिलस है, इसका फंक्शन ज्यादा डिटेल तो नहीं है, फोटो रिसेप्शन वगैरह का काम होता है। ये डायग्राम में सारी चीजें याद रखनी है। लैब्रम कहां, एक बार देख लो पूरे डायग्राम को। इसी में से सारे पार्ट को हटाकर यहां पे माउथ के पार्ट्स को दिखाया गया है कि कटिंग एंड च्यूइंग टाइप कैसे है। ठीक है, देख लो भाई, यहां पे क्वेश्चन करो तो थोड़ा मूड फ्रेश होगा तुम्हारा। आंसर आ चुका, head of cockroach is formed by the fusion of six segment की बात करेंगे, ट्रायंगुलर शेप का होता है। हेड सारे डायरेक्शन में मोबिलिटी शो करता है ड्यू टू। उसकी नेक कैसी होती है, फ्लेक्सिबल होती है। अब बताना है वो किसका एक्सटेंशन है, प्रो का, मेसो का, मेटा का। आंसर बी आना चाहिए, क्योंकि सबसे आगे में कौन रहेगा, प्रोथोरैक्स, जिसे प्रोनोटम कह रही थी एनसीईआरटी। माउथ पार्ट कॉकरोच का कैसा होगा, माउथ पार्ट कॉकरोच का कैसा होगा, बाइटिंग एंड च्यूइंग टाइप। तो आंसर क्या हो जाएगा, बाइटिंग एंड च्यूइंग टाइप या chewing and biting type. In cockroach walking legs, चलने वाले पैर कहां से आते हैं, वॉकिंग लेग्स, चलने वाले पैर। आंसर क्या सबका बी आ रहा है? Mesothorax and metathorax, walking legs arises from, नहीं वॉकिंग लोग तो थ्री पेयर से आते हैं ना यार, ये गलत दे रखा है। वॉकिंग लेग्स जो आते हैं ना वो थ्री पेयर से आते हैं, ठीक है, all the thoracic pigment and three pairs, ठीक है। देखो जो वॉकिंग लेग्स होंगे ना, देखो कॉकरोच की जो वॉकिंग लेग्स होगी कहां गई, लेग्स वाले पॉइंट कहां गए, वो भी था ना यहां पे लेग्स वाला पॉइंट, हाँ, each thoracic segment bears a pair of walking legs, ठीक है। तो वहां पे वो आंसर गलत दे रखा है, वो आंसर जो है ना वो गलत दे रखा है, वहां पे आंसर क्या जाएगा, all the thoracic segments and are of three pairs.
क्योंकि प्रोथोरैक्स से निकलने वाली प्रोथोरेसिक लेग होगा, मीजोथोरेसिक लेग और ऐसे ही मेटाथोरेसिक लेग होती है। नेक्स्ट, ये इंपॉर्टेंट है कि कॉकरोच में विंग्स कहां से अराइज होती है। अच्छा, ऑप्शन दोनों के सेम हो गए इसलिए प्रॉब्लम हुआ है। In cockroach wings arises from, हाँ विंग्स की बात आएगी तो ये यहां पे सिंपल है, आंसर सी जाएगा। अच्छा इसमें उल्टा हो गया, वही आंसर जो है ना उल्टा हो गया, इसमें जाएगा मीजो और मेटा वही, ठीक है, दो पेयर्स होते हैं, इसका आंसर जाएगा बी, इसका आंसर जाएगा बी और इसका आंसर जाएगा सी, दोनों का मिक्स हो गया है। बात आ गई समझ में? तो ये all the thoracic segments and three pairs, समझ में आ गई होगी बात। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए भाई। Next question, sexual dimorphism in cockroach is shown by. Sexual dimorphism मतलब मेल फीमेल का पता कैसे लगा पाओगे? मेल फीमेल का पता कैसे लगा पाओगे? आंसर आ चुका होगा, आंसर बी आना चाहिए, क्योंकि जब एनल स्टाइल की बात चलेगी तो वो सिर्फ कहां प्रेजेंट होता है? सिर्फ और सिर्फ मेल्स में प्रेजेंट होता है। चलो भाई ये देखो, A B C D, diagram में बताओ कौन सी चीज कहां है। बोलो आंसर डी आ रहा है। लैबियम डिनोट कर सकते हैं, बी मैक्सिला है, सी लैब्रम है और डी मैंडिबल है। इसको डिनोट कर देंगे एनसीईआरटी से देखकर, डायग्राम इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। अब इसको अगर बताना होगा और इसमें तुमसे पूछा है मैंडिबल, तो मैंडिबल किसको बताओगे तुम? कौन है मैंडिबल इसमें? मैंडिबल कौन है इसमें? जैसे इसमें तो बात हमने कर लिया, अब इसमें बताना है तुम्हें मैंडिबल कौन है। आंसर तुम्हारा डी आना चाहिए, मैंडिबल तुम्हारा ये है। एनसीईआरटी में देखोगे तो पता चल जाएगा मैंडिबल कौन है। चलो ये भी हो गया। ये देखो, in the mouth parts of cockroach the labium forms, labium क्या फॉर्मेशन करेगा? और tongue. Labium forms, the labium forms upper lip, tongue forms hypopharynx. Hypopharynx को ही टंग कह देते हैं, तो अपर लिप और हाइपोफैरिंक्स आ जाएगा। अब आ जाते हैं एनाटॉमी पे। अब बस दो ढाई पेजेस बच रही हैं, देखें जरा गौर से। भाई वीडियो को जरूर लाइक कर देना, वीडियो को लाइक बढ़ाओ यार, तुम कैसे कर रहे हो तुम, देखो यहाँ पे एनाटॉमी, वीडियो को लाइक तुम करते चले जाओ जितने भी class में लोग प्रेजेंट हैं। हम्म, एलिमेंट्री कनाल, पूरे बॉडी में जो एलिमेंट्री कनाल है उनको तीन रीजंस में डिवाइड किया जाता है, फोर गट, मिड गट और हाइंड गट। समझ में भी आ गया होगा, अच्छा आगे का पोर्शन है तो फोर गट, बीच का है तो मिड गट और सबसे पीछे का है तो हाइंड गट। ठीक है, क्या बोल रहे हो, एक सेकंड, क्या बोल रहे हो, हाइपोफैरिंक्स, सही था यार, क्या दिक्कत है, लैबियम, अच्छा अच्छा एक सेकंड एक सेकंड, आंसर डी जाएगा भाई, आंसर डी जाएगा। हम्म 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 लैब्रम अपर लिप है, लैबियम लोअर लिप है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। क्या बोल रहा हूं, मैंडिबल, मैंडिबल सी वाला दिखा रखा है क्या? अच्छा फिर तो ये हाइपोफैरिंक्स हो गया फिर, अच्छा अच्छा इस पर ध्यान ही नहीं दिया। ये है भाई, ये तो हाइपोफैरिंक्स है ना, हम्म ये हाइपोफैरिंक्स है, हाँ ये हाइपोफैरिंक्स है और ये मैंडिबल है, बिल्कुल बिल्कुल मैंडिबल है वो, ठीक है। तो इसमें हो जाएगा तुम्हारा लैबियम लोअर लिप और टंग हाइपोफैरिंक्स, ठीक है, ये आंसर डी जाएगा। नेक्स्ट आ जाते हैं एनाटॉमी पे, ठीक है, नेक्स्ट आ जाते हैं एनाटॉमी पे आ जाते हैं। जरा इसके पहले थोड़ा सा डायग्राम देखें। डायग्राम में ये सलाइवरी ग्लैंड देख पा रहे हो, यहां से सलाइवा का सिक्रीशन होगा, देख सकते हो यहाँ पे सलाइवरी ग्लैंड बाहर में है और सिक्रीशन यहाँ पे भी अंदर में कर रहे हैं। देखो जरा, यहाँ पे एक सलाइवरी रिजर्वायर होती है, यहाँ पे सलाइवा स्टोर करने के लिए, ठीक है, यहाँ पे भी सलाइवरी रिजर्वायर है सलाइवा को स्टोर करने के लिए। ये सबसे पहले फैरिंक्स आता है जहां से चीजें अंदर की तरफ जाएंगी। फिर इसके बाद अगर बात देखें यहाँ पे तो क्रॉप आता है। क्रॉप का काम क्या है? खाना को स्टोर कर कर रखना। ये बड़ी सी थैली होती है जिसको क्रॉप कहा जाता है। ईसोफेगस की बात करें, ये पतली सी जो पाइप है इसे ईसोफेगस कह रहे हैं। तो सबसे पहले जो चीज मिलेगी, यहां पे देखना जरा, जो सबसे पहले जो चीज मिलेगी उसको क्या बोला जाता है? उसको बोला जाता है फैरिंक्स। फैरिंक्स के बाद सलाइवरी ग्लैंड, उसके बाद सलाइवरी ग्लैंड के अंदर में सलाइवरी रिजर्वायर, फिर उसके बाद इसोफेगस, फिर ये थैली जो मिल रही है इसे क्रॉप कहते हैं। फिर इसके बाद एक छोटा सा पाइप मिल रहा है, इसे गिजार्ड या प्रोवेंट्रिकुलस भी कहते हैं। गिजार्ड है, इसे हम प्रोवेंट्रिकुलस भी कहते हैं, है ना, दोनों चीजें यहां पे सही हैं, ठीक है। यहां देखना जरा, गिजार्ड हो गया प्रोवेंट्रिकुलस। अब यहां देखो जरा सा हेपेटिक सीकी की बात, यहां पे 6 से 8 कितने होते हैं नंबर इनके, 6 से 8 ब्लाइंड ट्यूबल्स होते हैं जिनसे जूस निकल रहा होता है। ये ऊपर का सारा जो पोर्शन था वो फोर गट था, बीच का जो पोर्शन है वो मिड गट है जिसे मेजेंटेरॉन कहते हैं, और पीछे का जो सारा पोर्शन है सब हाइंड गट के हिस्से में आता है।
तो अगर कभी तुमसे पूछा जाए कि यहाँ पे मालपीगियन ट्यूबुल्स की बात होती है, किसकी बात? मालपीगियन ट्यूबुल। तो मालपीगियन ट्यूबुल का नंबर कितना है? तो 100 से 150 कलर का, 100 से 150 होता है। चलें आगे, तो ये इंपॉर्टेंट चीज है, आगे बढ़ते हैं। कोलोन और ये चीज क्या हो गया यहाँ पे, रेक्टम की बात कर रहे हैं। क्वेश्चन करो भाई। अच्छा अभी तो हमने थियरी नहीं पढ़ा ना, देखो थियरी में आ जाओ, थियरी में आ जाओ भाई यहाँ पे, ठीक है। देखो माउथ किसमें खुलेगा जाकर, फेरिंग्स में, फेरिंग्स आगे जाकर ईसोफेगस में खुलता है, ईसोफेगस जाके अगर क्रॉप में खुलेगा, खाना स्टोर करेगा, क्रॉप के बाद गिजार्ड मिलेगा जिसे प्रोवेंट्रिक्यूलस कहते हैं। यहां पे मसल्स जो होती हैं वो सर्कुलर मसल्स, मोटी मोटी मसल्स होती हैं, और यहां पे थीक इनर क्यूटिकल होता है जिसमें छह तरह के काइटिनियस प्लेट। मानकर चलो ना इनके जो दांत है ना वो अंदर में है, गिजार्ड में। दांत कहाँ है? गिजार्ड में, ऐसे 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 कर कर अंदर में गिजार्ड में दांत होते हैं। कितने दांत हैं यहाँ पे? तो याद रखेंगे यहाँ पे thick circular muscles and thick inner cuticle forming six highly chitinous plate called teeth. Gizzard का काम किसमें होगा? गिजार्ड का काम किसमें होगा? तो गिजार्ड का काम खाने को ग्राइंड करने में होगा। तो पूछे क्रॉप का काम कहां होगा? तो क्रॉप का काम खाने को स्टोर करने में, गिजार्ड का काम खाने को ग्राइंड करने में। दो, the entire foregut is lined by cuticle. याद रखना पूरी फोर, पूरी फोरगट की अगर बात कर रहे हैं तो यहां पे क्या मौजूद रहेगा भाई? क्यूटिकल। अब देखो आगे, छह से आठ क्या मौजूद हैं? ब्लाइंड ट्यूबुल्स, जिन्हें हेपेटिक या गैस्ट्रिक सिकी कहा जाता है। कहां प्रेजेंट होते हैं? तो फोरगट और मिडगट के बीच के जंक्शन को। ये जंक्शन वाले क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में। फोरगट और मिडगट के बीच के जो जंक्शन को क्या बोला जाता है? हेपेटिक सिकी कहते हैं। हेपेटिक सिकी कहा जाता है या गैस्ट्रिक सिकी कह सकते हैं फोरगट और मिडगट के जंक्शन को, जो क्या सिक्रीट करेगा? डाइजेस्टिव जूस सिक्रीट करेगा। और जो मिडगट और हाइंडगट होता है उसके बीच में अगर बात करें तो 100 से 150 येलो कलर की थीन फिलामेंटस स्ट्रक्चर होती है, मालपीगियन ट्यूबुल नाम होता है। मालपीगियन ट्यूबुल से एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट निकाली जाती है, कहां से? हीमोलिम्फ से निकाली जाती है। हिंडगट ब्रोडर है या मिडगट ब्रोडर है? याद रखना मिडगट तो बहुत छोटा है, हाइंडगट जो होता है वो ब्रोडर है। हाइंडगट के तीन part, ileum, colon, rectum. Rectum आगे जाकर एनस के थ्रू बाहर की तरफ खुल जाता है। काम की चीज जो यहां से पूछी जाती है वो सुने।
मालपीगियन ट्यूबुल्स के नंबर 100 से 150, colour yellow. Next, hepatic caeca के नंबर जो फोरगट और मिड गट के बीच में जंक्शन है उसका नंबर कितना होगा? 6 से 8 ब्लाइंड ट्यूबुल्स होते हैं। फोरगट और मिड गट के बीच के जंक्शन को हेपेटिक सिकी कहते हैं, मिड गट और हाइंड गट के बीच के जंक्शन को मालपीगियन ट्यूबुल्स कहते हैं। ये सब चीजें तुमसे पूछी जाएंगी। डाइजेस्टिव ट्रैक्ट का एक फ्लोचार्ट बना दूं, चलो एक फ्लोचार्ट बना लो। फ्लोचार्ट तो यहां डायग्राम में वैसे दे, दे ही रखा है, देखो ना, पहला फेरिंग्स, फिर इसोफेगस, फिर क्रॉप, फिर गिजार्ड, गिजार्ड के बाद हेपेटिक सिकी, तो फोरगट इधर और यहां पे जंक्शन है ये। तो डायरेक्ट बोलो फोरगट और मिड गट के बीच के जंक्शन को हेपेटिक सिकी कहते हैं, मिड गट और हाइंड गट के बीच के जंक्शन को मालपीगियन ट्यूबुल्स कहते हैं। इनके नंबर 6 से 8, इनके नंबर 100 से 150, बस ये वाला चीज याद रखना, काम का यही है। क्वेश्चन ऐसे बनते हैं क्वेश्चन यहां से। आंसर आ गया होगा, क्या आ रहा है भाई आंसर, क्या गलत दे रखा है इसमें, डी जाएगा भाई आंसर, डी जाएगा आंसर। मिड गट और हाइंड गट के बीच में प्रेजेंट होता है और एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट को हेमोलिम्फ से हटाने के लिए इस्तेमाल में आता है, ठीक है। हीमोलिम्फ से एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट हटाए जाते हैं, तो मालपीगियन ट्यूबुल याद रखना मिड गट और हाइंड गट के बीच में जंक्शन में होता है। Next, which part of alimentary canal of cockroach has an outer layer of thick circular muscles and inner forming six highly chitinous plates called teeth? बोलो, बताओ आंसर क्या आ रहा है? आंसर तुम्हारा डी आना चाहिए। गिजार्ड बोलो या प्रोवेंट्रिकुलस बोलो, बात बराबर है, एक ही चीजें हुई। करेक्ट सीक्वेंस बताओ भाई, यही सीक्वेंस है यहां पे पूछा जाता है इस तरह का। करेक्ट सीक्वेंस आंसर आ रहा है सी, सी आ रहा है, तुम बिल्कुल सही हो। पहले माउथ आएगा, फिर फेरिंग्स आएगा, फिर इसोफेगस आएगा, फिर क्रॉप आएगा, फिर गिजार्ड या प्रोवेंट्रिकुलस आएगा, फिर मिडगट आएगा, फिर इलियम, कोलोन, रेक्टम, एनस, है ना। क्या क्या गलतियां हुई हैं यहाँ पे वो देखें। इसोफेगस, क्रॉप, गिजार्ड, है ना, फिर मिडगट, मिडगट के बाद डायरेक्ट जो है यहाँ पे इलियम, कोलोन, रेक्टम होना चाहिए। सीकम इसमें मौजूद नहीं होता है, सीकम की बात यहां पे नहीं करेंगे, यहां पे स्टमक वगैरह की बात नहीं होती है, ठीक है। और पहले क्रॉप आएगा फिर गिजार्ड आएगा, गलतियां ऐसे पहचान सकते हैं, ठीक है। मालपीगियन ट्यूबुल्स के नंबर और कलर बताएं।
मालपीगियन ट्यूबुल्स के नंबर और उनका कलर। मालपीगियन ट्यूबुल्स के नंबर कितने होंगे? आंसर आ गया होगा सी। कलर कैसा होगा? येलो कलर। और कैसे स्ट्रक्चर? फिलामेंटस होंगे। चलो भाई ये तुम खुद कर कर बताओ। मिड गट और हाइंड गट के बीच के में जंक्शन है, क्या बोलेंगे उसे? आ गया होगा आंसर, आंसर सी जाना चाहिए। हेपेटिक सिकी फोर गट और मिड गट के बीच के जंक्शन को और मिड और हाइंड गट के जंक्शन को मालपीगियन ट्यूबुल्स कहते हैं। अब आ जाएं आगे, next blood vascular system. Cockroach की कैसी टाइप की? ओपन, आराम से नदियों जैसी ब्लड वेसल्स बहती रहती है, नदियां जैसी ब्लड वेसल्स यहां पे बहती रहती हैं। ब्लड वेसल्स बहुत ही पुअरली डेवलप्ड हैं, ब्लड वेसल्स बहुत ही पुअरली डेवलप्ड होते हैं, क्योंकि क्लोज्ड होते तब तो ब्लड वेसल्स अच्छे से होता। ओपन स्पेस में क्या होता है? ओपन स्पेस को हीमोसिल कहते हैं, और वहां पे क्या प्रेजेंट रहता है? हीमोलिम्फ प्रेजेंट रहता है। हमारे में ब्लड होती है, यहां पे ब्लड को हीमोलिम्फ कहा जाता है, ठीक है। ब्लड वेसल्स इसमें बहुत ही पुअरली डेवलप्ड है, इसमें एक स्पेस होती है जिसका नाम होता है हीमोसिल। विसरल ऑर्गन्स, जो ऑर्गन्स किसी कैविटी वगैरह में मौजूद हैं वो सब हीमोसिल में मौजूद होते हैं। कुछ ऐसा लग रहा होता है सारे के सारे ऑर्गन्स यहां पे डुबकियां लगा रहे हैं इसमें, ठीक है। ये चीज क्वेश्चन पूछी जाती है यहां पे, हीमोलिम्फ को बनाने का काम किसने किया? तो कलरलेस प्लाज्मा ने किया और हीमोसाइट्स ने किया। किसने किया? कलरलेस प्लाज्मा ने किया और हीमोसाइट्स ने किया। कॉकरोच में कितने चैम्बर्ड हार्ट होते हैं? तेरह चैम्बर हार्ट होते हैं, ठीक है। और थोरैक्स और एब्डोमेन में हार्ट प्रेजेंट होते हैं। फनल शेप्ड के सारे चैम्बर होंगे। डायग्राम देखें, ऐसे काउंट करोगे तो ये बारह चैम्बर ही काउंट होते हैं। एक डायग्राम इसने, एक डायग्राम इसमें है नहीं, टोटल तेरह चैम्बर होने चाहिए। और सब में देखोगे साइड में एलेरी मसल्स हैं, देख रहे हो सब में ये एलेरी मसल्स यहां पे लेबलिंग में आना चाहिए। टोटल तेरह चैम्बर्ड हार्ट होते हैं इसमें, ठीक है। यहां जो ओपनिंग होता है इसे ओस्टिया कहा जाता है। तो बस ब्लड का फ्लो ऐसे ऐसे चलता रहता है, फिर ब्लड यहां पे गिर जाएगा। ये सब सब हेमोसील है, सब कैविटी है।
सब कैविटी ब्लड यहीं सब मौजूद है। फिर ब्लड के एंट्री ऐसे ऐसे होती है, सब में ओस्टिया मौजूद है, तो यहाँ से ब्लड ऐसे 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 फ्लो कर जाता है। तो यहाँ पर बात सिंपल सा याद रखेंगे, थोरैक्स और एब्डोमेन में मौजूद है और बाकी blood form sinuses enter heart through ostia and is pumped anteriorly to sinus again. मतलब ब्लड का जो मूवमेंट होगा ना वो कैसे चला जाएगा, ओस्टिया के थ्रू। ओस्टिया क्या है, जहाँ जहाँ पर ओपनिंग है ना वहाँ वहाँ पे ओस्टिया है। तो मान के चलो ब्लड हेमोलिम्फ में है तो ओस्टिया से आराम से एंट्री ले सकता है, फिर से गया, फिर से गिरा, फिर ओस्टिया में, फिर से गया, फिर से गिरा, ऐसे ऐसे इसका मूवमेंट होता रहता है। ऐसे ही इनका रेस्पिरेटरी सिस्टम भी देखते हैं कैसा है। देखो रेस्पिरेटरी सिस्टम में नेटवर्क ऑफ ट्रैकिया है, बहुत ही काम की चीज। इनमें क्या होता है, ट्रैकियल नेटवर्क होता है। इनका जो रेस्पिरेशन होता है ना वो डायरेक्ट रेस्पिरेशन होता है। इनमें ऐसा नहीं है कि ब्लड वगैरह ऑक्सीजन वगैरह लेकर जाएँगे, CO2 लेकर आएँगे, कुछ नहीं, डायरेक्ट होता है। कितने पेयर्स होते हैं इसमें स्पाइरिकल्स? टेन पेयर्स होते हैं। क्या है ये स्पाइरिकल्स? ये देखो, यहाँ यहाँ पे छोटे छोटे ओपनिंग होते हैं, यहाँ यहाँ पे छोटे छोटे ओपनिंग होते हैं, इन्हें स्पाइरिकल्स कहा जाता है। टोटल इधर दस होंगे, टोटल इधर दस होंगे, तो टोटल कितने पेयर हो गए स्मॉल होल्स? दस पेयर। लेटरल साइड किनारे में प्रेजेंट है लेटरल साइड्स में, और आगे ट्रैकियल सिस्टम पूरा का पूरा नेटवर्क होता है, जो देखो ऐसे होगा, जैसे इनकी बॉडी है ना, कॉकरोच की बॉडी है, तो यहाँ से पाइप गया इस होल के थ्रू और यही जाकर इनके बॉडी में ऐसे जाकर फैल जाता है ऐसे। तो डायरेक्ट रेस्पिरेशन हुई ना, डायरेक्ट टिश्यू को मिल गया ब्लड, ऑक्सीजन वगैरह, तो ऑक्सीजन आराम से एयर से सारे पार्ट को मिल रहा है। अब स्पाइरिकल्स जो होल है इसको रेगुलेट करने के लिए कौन होते हैं? स्फिंक्टर। जैसे हमारे पास होता है ना पाइलरी का स्फिंक्टर, कार्डियक का स्फिंक्टर, ऐसे इनके पास भी स्फिंक्टर होता है। गैसेस एक्सचेंज कहां पे होती हैं? ट्रैक्यूल्स में। जैसे हमारे में एल्वोलाई पे होता है, ऐसे ही इनमें ट्रैक्यूल्स में होगा। डिफ्यूजन प्रोसेस हमारे में भी, इनमें भी डिफ्यूजन प्रोसेस होता है। एक्सक्रेशन कौन परफॉर्म करेगा? मालपीगन ट्यूबुल। कितने नंबर होते हैं मालपीगन ट्यूबुल के? सौ से एक सौ पचास। हर एक ट्यूबुल में लाइनिंग कौन से सेल्स की है? दोनों सेल्स के नाम याद रखना, ग्लैंडुलर और सिलेटेड। नाइट्रोजनस वेस्ट को तो एब्जॉर्ब करते हैं और नाइट्रोजनस वेस्ट को किसमें कन्वर्ट कर देंगे? Uric acid. हमारे में भी बनती है अमोनिया, हम उसे यूरिया में कन्वर्ट करते हैं और ये उसे यूरिक एसिड में कन्वर्ट करते हैं। इनके हाइंड गट से ये चीज निकल जाती है बाहर की तरफ, इसलिए इंसेक्ट को हम यूरिकोटेलिक कहते हैं। क्यों बोल रहे हैं यूरिकोटेलिक? क्योंकि यूरिक एसिड इनका मेन प्रोडक्ट होता है।
अब बात आती है, क्या एक्सक्रेशन का काम कॉकरोच में सिर्फ मालपीगियन ट्यूबुल ही करेंगे? नहीं, इसके अलावा भी कुछ है। फैट बॉडी, नेफ्रोसाइट्स और यूरिकोज ग्लैंड। याद रखना कॉकरोच में एक्सक्रेशन के लिए चार चीजें हैं, जैसे हमारे बॉडी में किडनी है ना, और साथ में लंग्स है, स्किन है, ये सब चीजें होती हैं। लीवर में बिलीरुबिन, बिलीवर्डिन वगैरह निकलता है। ऐसे ही कॉकरोच में भी हम लोग चार चीजों की बात करते हैं, फैट बॉडी, नेफ्रोसाइट, यूरिकोज ग्लैंड और मालपीगियन ट्यूबुल। ये चारों मिलकर किस चीज का काम कर रहे हैं? एक्सक्रीशन का काम करते हैं चारों मिलकर। अब यहीं से क्वेश्चन पूछा गया था किस फॉर्म में, अगर कोई यहां से कंपाउंड का नाम पूछा जाए कि यूरिक बनाने के पहले कौन सी कंपाउंड होती है, तो बोलेंगे पोटेशियम यूरेट। क्या नाम बनेगा कंपाउंड का? नाइट्रोजनस वेस्ट का जो प्रोडक्ट का फॉर्मेशन होता है यहां पे, उसका नाम होता है पोटेशियम यूरेट। लिख लेना ये चीज, पोटेशियम यूरेट। ठीक है भाई, क्वेश्चन करो, आंसर क्या आ रहा है? आंसर सिंपल है, स्मॉल होल्स को क्या कहा जाएगा? आंसर स्पाइरिकल्स। और कितने पेयर्स होंगे? टोटल टेन पेयर्स होंगे। Exchange of gases takes place at the tracheoles by, कौन से प्रोसेस से काम चलेगा? तो सिंपल प्रोसेस, सिंपल डिफ्यूजन से काम चलेगा। हमारे बॉडी में भी तो ऐसा ही होता है। स्पाइरिकल्स की ओपनिंग को रेगुलेट करने वाले कौन है? स्पाइरिकल्स के ओपनिंग को रेगुलेट कौन करते हैं? तो आंसर क्या जाएगा? Sphincters, answer B. Recognise the figure, diagram पहचाने, डायग्राम पहचाने, करेक्ट मैचिंग। तो डायग्राम आराम से पहचान सकते हैं। एंटीरियर एरोटा है, एलेरी मसल्स हैं और बाकी ट्यूबुलर चैम्बर्स हैं सब। आंसर सी आना चाहिए। एंटीरियर एरोटा, एलेरी मसल्स और anterior chambers of the heart वहां पे दिखाया गया है। रीड द गिवन पैराग्राफ। कौन से स्ट्रक्चर के बारे में यहां पे बताया जा रहा है? कॉकरोच के बारे में। Which of the following structures is referred here? Answer Malpighian tubules आ रहा है सबका, क्योंकि देखते ही पता चल रहा है ना, ग्लैंडुलर सिलेटेड सेल्स हैं, फिर ये सब हाइंडगट वगैरह से निकलेगा। तो ये बातें किसके बारे में है? मालपीगियन ट्यूबुल्स के बारे में। अभी जस्ट देखा था हमने, अभी जस्ट देखा था हमने इनके बारे में। देखो ना, each tubule is lined by glandular ciliated cells, वही वाली लाइन थी वहां पे।
अब यहाँ पे बात किसकी चल रही है? नर्वस सिस्टम की, ठीक है। गला थोड़ा सूख चुका है, पाँच मिनट का बस ब्रेक दे रहा हूँ, ठीक है, पाँच मिनट का ब्रेक है, क्योंकि फिर नर्वस सिस्टम और रिप्रोडक्शन वाले पार्ट इंपॉर्टेंट हैं, इसलिए टोटल बीस से पच्चीस मिनट का पार्ट और बचा है, ठीक है, बीस से पच्चीस। मिलते हैं जल्दी पाँच मिनट में, ठीक है। कितना टाइम हुआ है? दो संतावन हुआ ना, तीन पाँच में मिलते हैं आराम से ना, तीन बजकर पाँच मिनट में मिलते हैं। बस बीस से पच्चीस मिनट का टॉपिक है।
चलो भाई, बस थोड़ा सा पोर्शन बचा हुआ है नर्वस सिस्टम के बारे में।
नर्वस सिस्टम के बारे में। नर्वस सिस्टम और रिप्रोडक्टिव सिस्टम, यही दो चीजें बची हैं। कहते हैं कि कॉकरोच के हेड को अगर काट दे तो कितने दिन तक जिंदा रह जाएगा? यही क्वेश्चन पिछले बार पूछी गई थी नीट में। कॉकरोच के हेड को अगर काट दें तो बताओ कितने दिन तक जिंदा रह जाएगा वो? एक हफ्ते तक जिंदा रह जाएगा, है ना? कब तक भाई? एक हफ्ते तक जिंदा रह जाएगा, है ना? एक हफ्ते तक जिंदा रह जाएगा वो। नर्वस सिस्टम जो कॉकरोच का है उसमें बहुत सारे गैंग्लिया हैं। गैंग्लिया कहने का मतलब न्यूरॉन्स का गुच्छा, ठीक है। कहां पे है? वेंट्रल साइड पे। बहुत सारे सेगमेंटली, क्योंकि कॉकरोच आर्थ्रोपोडा से बिलोंग करता है, सेगमेंटेशन तो होंगे ही होंगे। काम की बात, इनके जो तीन गैंग्लिया होते हैं वो थोरैक्स पे होते हैं और इनके छह जो होते हैं गैंग्लिया वो एब्डोमेन पे होते हैं। ये बहुत काम की बात है। इनके जो न्यूरॉन्स का गुच्छा है ना, तो तीन गैंग्लिया जो हैं, तीन गैंग्लिया ऐसे ऐसे कर कर तीन होंगे टोटल थोरैक्स के पास और छह होंगे एब्डोमेन के पास, ठीक है। अब आगे सुनो, कॉकरोच का नर्वस सिस्टम पूरे बॉडी में बिखरा हुआ है। हेड में बात करें बहुत ही थोड़ा सा नर्वस सिस्टम है और सारा का सारा कहां है? वेंट्रल साइड में होता है, बेली साइड में होता है, एब्डोमेन साइड में होता है सारा का सारा। तीन कहां? थोरैक्स में, छह कहां? एब्डोमेन में। अरे बात करते हैं ना हेड थोरैक्स एब्डोमेन, हेड में कुछ होगा ही नहीं, इसलिए तो थोरैक्स में बात कर रहे हैं तीन और एब्डोमेन में बात कर रहे हैं छह। थोरैक्स और थ्री एक जैसी लगती है ना, तो याद रखेंगे बस थोरैक्स थ्री। नेक्स्ट, अब तुम समझ सकते हो। अब यहां पर देखो जरा सा, कॉकरोच को जब तुम काटोगे तो स्टील वो एक हफ्ते तक जिंदा रह जाएगा। अब उसके हेड रीजन की बात करें तो हेड में जो ब्रेन होगा वहां पे वो कैसे समझा जाता है? ईसोफेगस जहां पे हो रहा है ना स्टार्ट, उसी के ऊपर, सुप्रा का कहने का मतलब ऊपर में, वहीं पे गैंग्लियन होता है, बहुत ही माइनर सा गैंग्लियन है, ठीक है। जो थोरैक्स वाला है ना वही वाला प्रेजेंट होता है, जो कहां सप्लाई कर रहा है इंफॉर्मेशन को? एंटीना और कंपाउंड आईज वगैरह के पास नर्व्स वहां से पहुंचे हुए हैं। कॉकरोच के और भी सेंस ऑर्गन हैं, जैसे एंटीना है, आंखें हैं, मैक्सिलरी पाल्प है जो मैक्सिला वाला पार्ट था, ऐसे लैबियम लैबियल पाल्प कहते हैं, एनल सर्काई, ये जितने भी पार्ट हैं ये सारे क्या कहे जाते हैं? सेंस ऑर्गन कहे जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, हर एक की बात करें कंपाउंड आईज के बारे में, कंपाउंड आईज कहां हैं? हेड पे ये मौजूद होती हैं। कंपाउंड आईज में कितनी ओमाटीडिया हैं? दो हजार हैं। कैसा शेप है? हेक्सागोनल है। ओमाटीडिया की हेल्प से कॉकरोच जो है एक ऑब्जेक्ट के बहुत सारे इमेजेस खींच सकता है। ऐसे विजन को मोजाइक विजन कहते हैं।
जिनमें सेंसिटिविटी बहुत ज्यादा होती है, रेजोल्यूशन बहुत ही कम होता है। रातों की विजन नॉक्टर्नल विजन कहलाती है। सुनो तुम पहले काम की चीज यहां पे क्या है, तुमसे यहां से पूछा जाएगा मोर सेंसिटिविटी लेस रेजोल्यूशन। तो ऐसे याद रखना कि इनकी पिक्चर क्वालिटी ना 144 वाली, जैसे यूट्यूब में बहुत सारी होती है ना 144, 240 इस तरह से, तो इनकी रेजोल्यूशन बहुत ही बिल्कुल कम 144 वाली, लेकिन सेंसिटिविटी बहुत, सेंसिटिव बहुत होते हैं। रातों की विजन नॉक्टर्नल विजन कहलाती है। कितने ओमाटीडिया? 2000 ओमाटीडिया रहेंगे। यही बात यहां पे इंपॉर्टेंट है। जैसे क्वेश्चन पूछा गया कॉकरोच में जो हेड रीजन में जो ब्रेन होता है उसको कौन सा गैंग्लियन रिप्रेजेंट कर रहा है, कौन सा गैंग्लियन उसे बता रहा है, तो उसे क्या बोलेंगे? सुप्रा इसोफेजियल गैंग्लियन की बात होगी। With the help of several ommatidia, a cockroach can receive several images of an object. This kind of vision is called. एक इमेज के, एक ऑब्जेक्ट के बहुत सारे इमेजेस निकालना, ऐसे विजन को मोजाइक विजन कहते हैं। सेंसिटिविटी ज्यादा, रेजोल्यूशन कम, आंसर बी आना चाहिए। यही सब छोटे-छोटे वर्ड्स हैं जो हमें कंफ्यूज करती हैं, तो याद रखेंगे मोजाइक विजन कहते हैं, सेंसिटिविटी ज्यादा, रेजोल्यूशन कम। आखिरी बात करेंगे रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में। मेल कॉकरोच डायोशियस होते हैं, मेल फीमेल को आराम से पहचाना जा सकता है एनल स्टाइल के थ्रू। दोनों सेक्सेस मेल और फीमेल बहुत अच्छे से डेवलप्ड होते हैं। मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के पास टेस्टिस कितने पेयर? वन पेयर होता है, लेटरल साइड में होता है, साइड में। Fourth to sixth abdominal segment की बात करते हैं, fourth to sixth abdominal segment की बात करते हैं, तो याद रखना कहां कहां पे वो प्रेजेंट रहेगा, तो fourth to sixth abdominal segment पे वो प्रेजेंट रहेगा। फोर्थ टू सिक्स्थ सेगमेंट पे प्रेजेंट रहेगा, फोर्थ टू सिक्स्थ सेगमेंट पे प्रेजेंट रहेगा। फ्रॉम ईच टेस्टिस, अब जो टेस्टिस से जाएगी, अब जो टेस्टिस से चीज जाएगी उसको क्या बोला जाएगा? From each testis arises a thin vas deferens. ऐसे भी नॉर्मल सी केस है, टेस्टिस से वास डिफरेंस तो निकलता ही होगा। Which opens through a ejaculatory duct through seminal vesicle. इस चीज को समझे जरा सा, ये डायग्राम कैसे पहचानेंगे? ये डायग्राम मेल का है, ये डायग्राम फीमेल का है, आराम से पहचाना जा सकता है। एनल स्टाइल बोलो या कॉडल स्टाइल, दोनों टर्म एक ही हैं।
एग्जामिनर कभी-कभी एनल स्टाइल, कॉडल स्टाइल कुछ भी बोल सकता है, ठीक है, तो याद रखना एनल स्टाइल की बात यहां पे होने वाली है, ठीक है। एनल स्टाइल, कॉडल स्टाइल कुछ भी, लेबलिंग आना चाहिए। ये टेस्टिस है, ये भी टेस्टिस है, चौथे से छठे सेगमेंट तक मौजूद है ये। टेस्टिस में से एक पाइप निकली है, नाम वास डिफरेंस, ठीक है। यहां पे छोटे छोटे ट्यूबल्स, बाहर में लंबे लंबे ट्यूबल्स, पूरे को सेमिनल वेसिकल कह रहे हैं। इसके बाद जो स्पर्म है वो बाहर की तरफ ऐसे ही निकलता चला जाएगा इजेकुलेटरी डक्ट से। ऊपर में एक फैलिक ग्लैंड होता है प्रेजेंट, याद रखना होगा। हाँ, इजेकुलेटरी डक्ट जो है आगे जाकर खुल जाएगा। यहां पे काम की बात, एक मशरूम शेप्ड ग्लैंड होता है, कहां पे प्रेजेंट है? Six to seventh abdominal segment में। पूछा जाए टेस्टिस का लोकेशन क्या बोलोगे? पूछा जाए टेस्टिस का लोकेशन क्या बोलोगे? टेस्टिस का location fourth to sixth, mushroom shaped gland का सिक्स टू सेवन पूछा जाए, बोला जाए, ठीक है, डायोशियस नेचर का होता है, ठीक है भाई। जैसे एक्सेसरी रिप्रोडक्टिव ग्लैंड है, अरे हमारे पास होता है ना prostate gland, seminal vesicle, Cowper's gland, ऐसे ही इनके पास भी मशरूम शेप्ड ग्लैंड होता है सिक्स टू सेवन सेगमेंट पे। जो एक्सटर्नल जेनिटेलिया हमारा पेनिस होता है एक्सटर्नल जेनिटेलिया, तो इनका क्या होगा? पूरा नाम होता है मेल गोनेपोफाइसिस, या इन्हें फेलोमेयर्स कह सकते हैं। इनके पास तीन फेलोमेयर होते हैं। काइटिन के बने हुए एसिमेट्रिकल स्ट्रक्चर है, मतलब सारे का शेप एक जैसा नहीं होता। स्पर्म कहां स्टोर होती है? सेमाइनल वेसिकल में स्टोर होती है। और आपस में सारे स्पर्म जो होते हैं ना वो चिपक जाते हैं, एक स्पर्म नहीं जाएगा, बहुत सारे स्पर्म आपस में चिपक जाएंगे। देखो एक स्पर्म सब आपस में एक चिपक कर एक बंडल बनाने का काम करते हैं। इस पूरे बंडल को स्पर्मेटोफोर कहा जाता है। तो कभी मत कहना कि फीमेल में स्पर्म जाएगा, फीमेल में स्पर्मेटोफोर जाएगा। ये स्पर्मेटोफोर कुछ और नहीं, सब स्पर्म बोले कि हम लोग चलो साथ चलेंगे, तो इसी को बोला जाता है स्पर्मेटोफोर। तो कॉपुलेशन के समय स्पर्म डिस्चार्ज होगी या स्पर्मेटोफोर? बोलेंगे स्पर्मेटोफोर। यहीं पे मेल की कहानी खत्म होती है। मेल में जो काम की चीज है testis fourth to six segment, mushroom shaped gland six to seven segment, external genitalia का नाम गोनेपोफाइसिस, स्पर्म सब चिपक चुके, नाम स्पर्मेटोफोर, ठीक है। नेक्स्ट, और चार से छह में टेस्टिस, सिक्स टू सेवन में मशरूम शेप्ड ग्लैंड, ठीक है। फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में ओवरीज बड़ी बड़ी होती हैं तो ज्यादा सेगमेंट को कवर करेंगी, दो से छह। और मेल में क्या था वो, दोनों अलग अलग बॉडी है ना, मेल में चार से छह था और इनमें दो से छह, मतलब छह तक ओवरी टेस्टिस खत्म हो जाती है।
एक ओवरी की बात करें तो यहां पर group of eight ovarian tubules की बात होगी। क्या है ये ओवरियन ट्यूब्यूल्स? देखो एक में चार दिख रहे हैं, इसी के पीछे चार और होते हैं, ठीक है, ये भी चार हैं। देखो ये जो मैं बना रहा हूं, ये मैंने बना दिया कि भाई इनका ओवरी है। ओवरी में ये जो मैं बना रहा हूं, चार मैंने आगे की तरफ दिखाए, चार मैं पीछे की तरफ बताऊंगा। इसी को ओवरियन ट्यूबुल्स कहते हैं। अंडे इसी पे सिचुएटेड होते हैं, चेन ऑफ ओवा इसी पे ऐसे ऐसे सिचुएटेड होता है। Each ovary is formed of a group of eight, कितने ओवरियन ट्यूबुल्स हैं? आठ, या इन्हीं को ओवरियोल्स कह दिया जाता है। Containing a chain of developing ova. और बाकी ओविडक्ट होती है जो आगे जाकर खुल जाती है वेजाइना में, जो जेनिटल चैम्बर होता है, सबसे काम की चीज। स्पर्मेथीकी पेयर में होती है, ये वही चीज है, सिक्स्थ सेगमेंट में प्रेजेंट होगी, जो कि स्पर्म को स्टोर करने का काम करती है। सेगमेंट सारा चीज ध्यान से सुनेंगे। मेल में बस ये याद रखना है, ठीक है, फीमेल में बस ये याद रखना है, याद रहेगा क्या है ये। फोर टू सिक्स में टेस्टिस का लोकेशन मेल में, सिक्स टू सेवन की अगर बात करें तो यहां पे लोकेशन रहेगा mushroom shaped gland which is accessory reproductive gland. Two to six में फीमेल में ओवरी, सिक्स्थ में बात करेंगे तो स्पर्मेथीका कितना पेयर में रहेगा, ये बात बहुत इंपॉर्टेंट थी। स्पर्म ट्रांसफर हो रहे हैं स्पर्मेटोफोर के फॉर्म में। अब हर एक अंडे को फर्टिलाइज किया जा रहा है और एक बन जा रहा है उथीका। अब जो फर्टिलाइज्ड अंडा है वो कैप्सूल में बंद हो जा रहा है, उसे हम उथीका कह रहे हैं। उथीका एक बहुत ही बड़ा साइज का होता है जो कैप्सूल कहते हैं। कैसे कलर का? Dark reddish to brown colour का होता है। कितना एमएम लॉन्ग है? आठ एमएम लॉन्ग होता है। और इसको ऐसे ड्रॉप किया जाता है उन जगहों पे जहां पे मॉइस्चर वगैरह मौजूद रहे, सुटेबल सरफेस हो, जहां पे क्रैक हो, दरार वगैरह हो, क्रेवाइस वही दरार वगैरह अगर कहीं पे होता है जहां पे ह्यूमिडिटी ज्यादा है, खाना वगैरह मिल जाए, वहीं पे अंडे को छोड़ते हैं। अब ध्यान से, एक फीमेल में, यहां पे नंबर में कंफ्यूजन होता है, एक उथीकी में टोटल कितने, एक, एक बार में टोटल एक फीमेल कितने उथीकी पैदा करती है? नौ से दस उथीकी। उथीकी क्या थी? कुछ और नहीं बल्कि जब स्पर्म फर्टिलाइज किया है जब ओवम को, एग को, तो दोनों मिलकर जो बनते हैं फ्यूजन के बाद, वही चीज होती है उथीकी। एक फीमेल एवरेज तौर पे कितने प्रोड्यूस करती है उथीकी? नौ से दस। एक उथीकी में टोटल, जैसे सूटकेस होती है ना, सुनो जरा, सूटकेस होती है, पहले उस चीज को शायद ये अटैची कहते थे, है ना, अटैची।
होती थी ना अलग साइज की, हाँ वो अटैची जो होता था या सूटकेस तुम कह दो, उसमें जो बात करते हैं टोटल, उसमें मानकर चलो 10 ऐसी ऐसी सूटकेस है, ठीक है। टोटल सूटकेस कितने हैं? 9 से 10 सूटकेस हैं। एक सूटकेस में टोटल कितने अंडे हैं? 14 से 16 अंडे। एक में कितने अंडे हैं भाई? 14 से 16 अंडे हैं। अब सोच कर देखो तुम कि एक जब उथीकी टूटेगा तो 14 अंडे निकलेंगे, ऐसे टोटल 10 उथीकी हैं, तो क्या 140 से 160 अंडे निकलेंगे? क्या 140 से 160 अंडे निकलेंगे? बस ये चीज यहां पे याद रखना है। पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना का जो डेवलपमेंट है वो होता है पोरोमेटाबोलस। इसका कहने का मतलब देखो, इनमें लार्वल स्टेजेस होती हैं, इनका जो बच्चा होगा ना उनको निम्फ कहा जाता है। इनका बच्चा और इनका अडल्ट कॉकरोच नहीं मिलते जुलते हैं, ठीक है। आगे जाकर ये चीज देखने को मिलेंगे जो the nymph looks very much like adults, है ना। अब यहां पे इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है और ऐसे डेवलपमेंट को क्या बोलते हैं? पोरोमेटाबोलस डेवलपमेंट होता है। तो बस वर्ड याद रखना, पोरोमेटाबोलस। निम्फ को कितना टाइम ग्रो करना पड़ेगा कि वो एडल्ट फॉर्म में पहुंच जाएगा? तो बोलेंगे टोटल 13। कितने फॉर्म्स? तो टोटल बात याद रखेंगे 13 फॉर्म्स, तब जाकर वो 13 टाइम्स में पहुंचेगा। The next to last nymphal stage, मतलब 13 के पहले ट्वेल्थ वाले में उनके पास विंग पैड आ जाती हैं, but only adult cockroaches have wings. तो ट्वेल्थ स्टेज में विंग पैड्स आएगा, विंग्स नहीं होंगे। तो ये चीज याद रखना है यहाँ पे। कॉकरोच की बहुत सारी स्पीसीज वाइल्ड होती हैं। आज तक कॉकरोच का कोई इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस पता नहीं चला है। कॉकरोच की कुछ स्पीसीज जो हैं ह्यूमन हैबिटेट में भी रहती हैं। ये पेस्ट कहा जाता है इनको। क्यों कहते हैं पेस्ट? क्योंकि ये खाना को बर्बाद कर देते हैं, खाना को खराब कर देते हैं अपने स्मेली एक्सक्रेटा से। जिस जिस कमरे में होते हैं वो कमरा पूरा बदबूदार होता है। They can transmit a variety of bacterial disease, बहुत सारी बीमारियां फैला सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करें, रिकॉग्नाइज द फिगर। डायग्राम पहचानने के लिए अगर पूछा जाए तो ए तो साफ पता चल रहा होगा, ए बी सी डी। मैं बताना भूल गया, ये सब जो ब्रांचेस वगैरह है ना, सबको कोलेटरल ग्लैंड्स कहते हैं। एक तरफ ब्रांचिंग ज्यादा है, एक तरफ कम है, लेफ्ट राइट वाला याद रखना। चलो वैसे लेबलिंग याद रखेंगे सब लोग, लेबलिंग पे नजर डाल लेना। आंसर क्या जाएगा? ए। ओवरी है, ओविडक्ट है, फिर सी में वेजाइना है, फिर ये वाला जो है ना यहीं पे स्पर्म जमा होता है, ये पेयर में होती है, स्पर्मेथिकल पोर कहते हैं उसे। चलो ये तो बताओ सारे लोग, सेगमेंट वाले क्वेश्चन अगर पूछे जाएं तो। हम्म, Testis, ovary, spermathecae, mushroom shaped gland, बोलो आंसर। आंसर बी आ रहा है क्या? बी आ रहा है। हम्म, सिर्फ इधर वाला डब्बा नहीं भी देखोगे तो काम चलेगा, इधर देखो ना तुम पहले, इधर से देखकर कर सकते हो तुम आराम से। टेस्टिस 4 से 6, ओवरी है तो 2 से 6, स्पर्मेथिका है तो सिक्स सेगमेंट में, मशरूम शेप्ड ग्लैंड है तो सिक्स टू सेवन, कर सकते हैं ना आराम से। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या बोल रहे हो? सब ऑप्शन सेम है? सेम कहाँ है भाई ऑप्शन, सब अलग-अलग ऑप्शन है। In female cockroach how many ovarian tubules और ओवेरियोल्स आर प्रेजेंट? अब इसमें कई बच्चे आंसर लगा देते हैं 8, आंसर क्या जाएगा 16, क्योंकि वहाँ एक ओवरी में टोटल 8 प्रेजेंट था, ऐसे ऐसे 4 ऊपर 4 नीचे, एक और में भी तो प्रेजेंट रहेगा ना 8, तो हुए ना टोटल 16। वहाँ पे एक ओवरी में रहेंगे 8, तो 2 में पूछा जा रहा है इसमें फीमेल कॉकरोच में कितना। नेक्स्ट क्वेश्चन, आंसर बस वही वाली बात है, आंसर क्या जाएगा ए। उथीकी कितने 9 से 10, उसमें अंडे कितने, एक में उथीकी में 14 से 16 अंडे, और कितना टाइम्स करना होगा 13 times, paurometabolous development. Next, incorrect statement पूछा है तुमसे, इनकरेक्ट इनकरेक्ट इनकरेक्ट, बोलो answer none of the above, इनका कोई इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस है। इनकरेक्ट स्टेटमेंट की बात करेंगे तो कोई इनकरेक्ट स्टेटमेंट यहाँ पे है नहीं। Next question, A B C D अगर यहाँ से पूछा जाए तो बोला गया कहाँ पे स्पर्म स्टोर होते हैं, स्पर्म कहाँ पे स्टोर होते हैं, तो याद रखेंगे स्पर्म स्टोर होने का पार्ट सेमिनल वेसिकल होता है, जहाँ लॉन्ग ट्यूबुल शॉर्ट ट्यूबुल होते हैं प्रेजेंट। चलो भाई नेक्स्ट, जो डेवलपमेंट होता है पेरीप्लानेटा अमेरिकाना का, जो डेवलपमेंट निम्फ से एडल्ट बनने में 13 टाइम्स लगती है, उस पूरे डेवलपमेंट के स्टेजेस को क्या बोला जाएगा? ऐसे डेवलपमेंट के स्टेजेस को हम पॉरोमेटाबोलस बोलते हैं। नेक्स्ट, कितना टाइम्स ग्रो करना होगा निम्फ को अडल्ट कॉकरोच तक पहुँचने के लिए?
अडल्ट कॉकरोच तक अगर पहुंचना होगा तो कितना टाइम जाना होगा? थर्टीन टाइम्स जाना होगा। इसी के साथ ये चैप्टर हमारा कंप्लीट हो चुका है। Hash tag eight marks completed, आठ नंबर तुम्हारे हुए आज। ऐसे ही करते हुए हमने लगभग 21 चैप्टर कंप्लीट कर लिए। कल से दो चैप्टर होंगे, एक छोटा एक बड़ा होगा चैप्टर, ठीक है। इस तरह से सुबह हम लोग सात बजे से स्टार्ट कर देंगे कल से, ठीक है। तो भाई मिलते हैं हम लोग। हम्म, आज शाम में भी class है ना तुम्हारी सात बजे, विजेता टेस्ट सीरीज में मॉर्फो और एनाटॉमी का मॉक टेस्ट है आज तुम्हारा, ठीक है। तो ये भी भाई खत्म हो गया तुम्हारा, ठीक है, ये भी चैप्टर कंप्लीट, आठ नंबर तुम्हारे हुए। और वीडियो को लाइक जरूर करना। और कल तुम्हारा टेस्ट है, है ना, कल तो दो बजे से टेस्ट है, तो कल तो class इस टाइम नहीं हो पाएगी। कल की class एक सुबह में हम लोग रख देंगे सात या आठ बजे, सात बजे या आठ बजे देख लेते हैं, क्योंकि कल मेरी सुबह में class अच्छा नौ बजे से तो रहेगी, तो सात बजे ही रख लेंगे हम लोग। और एक class रहेगी साढ़े बारह बजे रहेगी, है ना, ये दो क्लासेस कल रहेंगी, ठीक है। तो एक में कर देते हैं ना, कोई ह्यूमन फिजियोलॉजी का चैप्टर कर देंगे और एक में कोई प्लांट फिजियोलॉजी का चैप्टर कर देंगे, ठीक है। डेली साथ में ह्यूमन फिजियो प्लांट फिजियो चलती रहेगी अपना आराम से, ठीक है। कल ये टेस्ट जरूर दें, ओके। और टेलीग्राम को ज्वाइन कर लें अगर टेलीग्राम तुमने ज्वाइन नहीं किया है। कल का टेस्ट है अट्ठाईस अगस्त, मॉक टेस्ट वन। विजेता वाली जो बच्चे class करना चाहते हैं, विजेता टेस्ट सीरीज वाली, उनको बस सिंपल सा काम करना है। टेलीग्राम तुम्हारे पास होगा ना, उस पर नोटिफिकेशन आती है कि हाँ भाई सात बजे class है, उस पर टैप करना, डायरेक्ट class में पहुंच जाओगे। तुमने साथ में टोटल इक्कीस चैप्टर कंप्लीट कर लिए हैं, है ना। चलो ऐसे धीरे धीरे हम लोग सारे चैप्टर कंप्लीट कर लेंगे। पांच सितंबर टारगेट है, ओके। चलो भाई कमेंट में जरूर बताना वीडियो कैसा लगा, वीडियो को लाइक जरूर करो और ज्यादा से ज्यादा लोगों के पास शेयर करो। तुम चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को subscribe भी कर लो, okay. Bye bye, thank you, bye bye, thank you.